नमस्ते सभी को, तो आज हम लोग इस मुद्वे पर बात करने वाले हैं समाधी विकास है तू उद्ध्यमिता, तो उद्ध्यमिता यानि अंटरप्रेनर्शिप जिसके आज हम लोग काफी चर्चा करते हैं, हर एक कॉलेज में अंटरप्रेनर्शिप पर टॉक्स हो रहे हैं, इंकिबेशन सेंटर्स पनाया जा रहे हैं, स्टार्टप से जोड दिया जा रहा है, तो एक बात ध्यान में आती है कि क्या उद्ध्यमिता का अंटरप्रेनर्शिप का प्रयोग क्या समाजी विकास के लिए भी हो सकता है, आज की दिन सोशल अंटरप्रेनर्शिप पर भी का समाजी विकास का अर्थ क्या है, समाजी विकास का अर्थ है, महान लक्षी उपूर्थी होना, तो समाज में साथ साथ रहते हुए हम एक कॉमन लक्ष रख सकते हैं, कॉमन गोल रख सकते हैं, और उसको अगर देखते हैं तो दिखता है कि हम सब प्रकार का लक्ष यो हो सकता तो पांच आयाम दिखाई देते हैं शिक्षा संसकार, स्वाफ्ट सहियम, उत्पादनकार, न्याय सुरक्षा, जिनिमय कोश, ये पांच आयाम दिखाई देते हैं और ये भी दिखाई देता है कि इन लक्षों को पुरा करने के लिए अगर शिक्षा संसकार पे काम किया जाए हर विक्ति में सही समझ, सही भाव सुनिशित होता है स्वाथ, सही मरुक्पादन कारे पे काम करते हुए अगर हम ठिक विधी से करते हैं तो हर परिवार में समर्थी सुनिशित होती है और समाज में अभ्यका भी बाकाउन बनता है इसमें भी दिखता है कि अगर हम समाधान से शुरू करते हैं तो परिवार में समधिस फुनिशित हो सकता है समाधान से शुरू करते हुए परिवार में समधिस फुनिशित करते हुए समाज में अभय हो सकता है और इन तीनों में अगर हम ठीक से काम करें, यानि मानों के साथ अगर ठीक से काम हो, तो शेस्ट प्रकृति जो पहले से ही व्यास्था में है, उसमें सहाथी तो बना रहता है, व्यास्था बनी रहती है. अगर हम आज की दिन को देखें, यानि इंडॅस्टरी को देखें, एनंजियोंत्य को काम कर रहने हो, और इसा क्या विधी हो सकता है, इसी क्या प्रक्रिया हो सकती है, इससे कि हम मानन लप्ष को पूरा कर पाएं, इन पांच आयाउंँ और काम करते ही, तो उसके हम लोग अभी थोड़ा विमर्ष करते हैं आपसे बात्चित करते हैं तो जो ट्रांस्वरमेशन है वो यह है कि अगर हम मानुवी शिक्षा फुनिशित करते हैं तो उससे अगली पिढ़ी में सही समझ सही भाव फुनिशित होता है और उससे समाज में परिमारजन होता है जैसे अभी अगर स्थिति को देखें तो व्यकति में सही समझ का भाव है जिसको जीवचेतना कहेंगे और उसके कारण समाज में देखें, तो समस्यां दिखाई देरीं, मानों में इस तरह की गलत मानेता है, बन गई हैं, जैसे पैसा ही सब कुछ है, कोडेक्टिव इश्वास की योगे नहीं है, परिवारों में संग्रह के लिए काम चल रहा है, सुविधा क्या और शक्तास करने के लिए, यही जब फैलकर समाज में जाता है, तो डॉमिनेशन, एक्स्ट्राटेशन, सकार्ण भय, आतंक यह दिखाई देता है, अब प्रकृति में दोहन शोफन दिखाई देता है, इसके फल परणाम की रुप में देखें, तो व्यक्ति में उनमाद दिखाई देता है, पर उनमाद भी बढ़ता जा रहा है, वैसे ही समाज में आतंक, समाज में ज्यादा अयानफ होते जा रहे हैं, अब हर देश के पास नुक्लियर बं होने वली स्किती बनती जा रही है, अगर ऐसा होगा तो धर्दी को कितनी बार नस्ट कर पाएंगे, एक बार नस्ट करन करें, मानवी लक्ष को समझ के काम करें, तो जहां से भी शुरुआत करेंगे, व्यक्ती से व्यक्ती, परिवार से परिवार बढ़ते चले जाएंगे, और एक व्यक्ती में भी अगर मानव चितना सुनिशित होता है, तो कई व्यक्तियों में मानव चितना सुनिशित करने के जोग जो हो जाता है, जिससे उसके आसपास के समाज में मानो लक्ष पूरा होने लगता है, फिरे मानो लक्ष अगली प्यूरी के लिए मानो चेतना में जीने के लिए का नुकुलता प्रजान करता है, तो मानवी शुक्षा से वेक्ती में परिमाजन होता है, वेक्ती में परि परिवार से परिवार समूह से ग्राम से ग्राम समूह और करते वे अगर एक परिवार में दस लोग हैं और दस लोगे समूह की बात की जाए तो गाउं बन जाता है और करते करते हम 10 to the power 10 मतला 10 अरब लोगों के पूरे मानों के समाज के लिए योजना कारकम मना सकते हैं इसकी पूरी संभावना दिखाई देती है परन्तों में किस प्रकार से आगे बढ़ना है इस पे महसारा विचार बनता रहता है इसका dynamics क्या होगा उसका mechanism क्या होगा कैसे परिवार आपस में जूरेंगे इसके विमर्श होता रहता है तो आज हम लोग जो शर्चा का बिंदू रखें उद्यमिता तो क्या उद्यमिता का इसमें कोई सहयोग हो सकता है माना लख्ष को पुरा करने में कैसे द्यक्ति में उसे परिमाजन हो सकता है कैसे टीम में development हो सक तो उद्यमिता एक शब्द है जो वेस्टन लिट्रेचर से लिया गया है पश्चिम में शब्द आया अंग्रेजी भाशा में अंट्रपरनर्शिप के अगर बात करें तो एक संदर्व मिलता है एक जीन बैप्टिस्ट हुए है पुरा नाम जीन बैप्टिस्ट से है एक फ्रा पर्भाव के बदल देटा है जो एक वीचार सवाज पी डालता है यानि किसि वीचार का समाख पर जो प्रभाव पड़तार है प्रभाव पढ़ने के विधिय उसको बड़ल दीता है यानि विद्धिय उसको बड़ल देता है तो ऐसा है अगर खुलिष्टिक सेंस मिए देखने का प्रयास हुआ है इस तरह से हम लोग अपने आप में स्वयम में निरिख्षन परिख्षन करते रहे हैं अगर उस्पिस्टी देखें एक समगरता के साथ जहां मखंड समाजतार भाम व्यास्था को लख्षी रूप में देख पाते हैं तो अगर समगरत दिख्ष्टी से देखें उद्यमिता जो है महारा लगत्तों पूर्टी करने के लिए एक निष्ठा पुर्वक किया गया प्रयास है यह से हीमन वैलिज का जो सारा यह प्रोग्राम चल रहा है यह भी एक उद्यमिता का उदाहरन है और आप सभी उद्यमी है आप सभी इस प्रयास में उद्यमिता सिर्फ इस अर्थ में नहीं है कि हम पैसा कमा लें कोई अर्थो पार्जन कर लें बैसिकली तो हमें लोगों की द्रिश्टी बदलनी है अपने प्रतिश्टी बदलनी है संबंद के प्रतिश्टी बदलनी है समाज के प्रतिश्टी बद कर दें, अपने साहस से कोई नई योजना कारिकम बना लें, कुछ पैसे कमा लें, वो यूनिकॉर्न में आ जाएं, बिलियन्स और डॉलर्स कमा लें, अभी हम कुछ उस तरह से लक्ष बना लेते हैं, जो एक, मैं कहूंगा, एक संक्रीन दृष्टी होगी, सम्मग्र में समर्दी हो, कोई एक व्यक्ति क्यों उन्माद में आकर पैसा कमाया, मलकि हर व्यक्ति में सही समझ सही भाव हो, क्यों कोई व्यक्ति बिलिनेर बनने के लिए समाज का शोफन करे, परन्तु हर समाज के हर व्यक्ति में अभय का भाव हो, प्रकृति का दोहन ना करना तो एक holistic sense में देखें तो entrepreneurship को हम इस रूप में इंटरप्रेट कर सकते हैं क्या लगता है यह बात कहना ठीक है यह बात कहना ठीक रहेगा कि अगर entrepreneurship को holistic sense में देखा जाए तो मानो लक्ष की पूर्टी की अर्थ में परिभासित करना बनता है और देखें तो tension east and west एक ही प्रकास रहा है यह जो बैप्टिस्टेस से कह रहे हैं उनका आशा भी है कि द्रिष्टी में परिवर्तन हो अब द्रिष्टी में सार्थक परिवर्तन कैसे हो यह हम लोग इस पर चर्टा कर सकते हैं मैं यह पा रहा हूं कि समाज में बहुतेरे जो प्रियासु हैं इसमें वेस्ट में अगर हम अपने समझ द्रिष्टी से देखें तो हम उनका सदूप्यों कर सकते हैं हो सकता है कि बहुत सार इसी धांत बनाये गए सुविधा उपार्जन के लिए लाबुन माद के लिए और जयांपल बट यदि हम समझ के साथ देखें तो हम उस तरह के प्रयासों का सदुपियों कर सकते हैं इस तरह से न परिवार में समाज में इतिहास में परंपरा में इतने भी प्रयास हुए हैं अगर हम माना लक्ष को के अंदर में ले आए एक विवेक के साथ उनका मुल्यांकन करें उनका हम सदुपि सही भाव कोइशिफ होना जिस से समूह का विकास होना तो अभी हम सब एक समूह के रुप में काम कर रहे हैं तो एक की चालिंजेज करने पड़ते हैं अभी ऐसा तो है कि टीम में हर वेक तीम में सही समझ सही भाव के पूर्णता हो गई है सम्बंद का भाव पूर्न हो गया है तो टीम डिवल्पमेंट करते हुए हमें सेल्फ डिवल्पमेंट की जूरत पढ़ती है मैं अगर मेरे व्योहार से कोई आहत हो रहा है तो मैं अपने इूपर कैसे ध्यान दू मैं कैसे सजब हो जाओ अपने भाव के प्रती ताकि मेरे भावे पर इमाजन हो सके। मेरे व्योहार में कहां चूप हो जाते हैं जिसे दुसरा रखी आहत हो जाता है। मेरी दृष्टी में कहां भेद आ जाता है जिसे अगले वेकी तक मेरी बात ठीक से नहीं पहुच पाती। मैं सम्होग के रूप तो ये कॉम्प्लीवेंटरै है। doing development, team development, societal development acknowledgement is complimentary है society की development के लिए काम करते हैं और सही दिशा में मानलक्ष को समझ करते हैं वativaek जागरत होता है कि मानलक्ष को पूर पूर समझना जरूरी है और वivaek तो ज्यान के धार पर ही सुनिषीत हो सकता है कि मुझे ज्ण के लिए काम करना होता है। तो अब हम लोग कुछ चर्चा करेंगे। आगर उन बातों को देखें तो तो more or less वो do's and don'ts के रूप में है कि क्या करें, क्या ना करें, कैसे करें, परन्ति यदि हम उसके एक्स्प्लोर करें, उसका जो essence है, वह हम पकड़ सकते हैं, उसका essence क्या है, तो ये कुछ seven key points अभी आपके सामने रख रहे हैं, अगर reference देखें तो ये YouTube पे एक वीडियो है, Mr. Deep बीपकबजाज का, इनके YouTube को, इनके वीडियो को देखते हुए, कुछ रिणना मिले कि ये बातों को अगर यहां जोड़ा जाए, तो हम जिस हमायत के काम में लगे हैं, जिस तरह से हम मुलिश चखले काम कर रहे हैं, उसको और बहतर बना जा सकता है, तो ये reference है, ये मेरी त क्लेमर भी रग देता हूं यहाँ पर, तो जो साथ महतुपूर बातें इन्होंने कहीं हैं, उस पर अगर देखें, तो एक तो बात यह है कि हम कोई भी काम अपने हाथ में लेते हैं, उसकी पूर्ण जिम्मेदारी लेते हैं, तो absolute ownership of task at hand, कोई भी काम हम लेते हैं, जैसे हम स मीटिंग्स हो रहे हैं, मौनिंग सेशन्स चल रहे हैं, धेर सारे काम हो रहे हैं, प्रोजेक्स मिरूप में देखें, तो नई पुफ्तके लिखी जा रही हैं, ट्रांसलेशन का काम हो रहा है, बच्चों के लिए workbooks बनाया जा रहे हैं, साथ ही value education sill बनाकर बहुत सारा काम कि जा रहा है, workshops हो रहे हैं, face to face, self-funded mode में हो रहे हैं, sponsored mode में भी हो रहे हैं, कुछ 3 days के हैं, कुछ 5 days के हैं, तो बहुत सारे चीजों को हम लोग एक साथ कर रहे हैं, मिल कर रहे हैं, तो अगर इन बातों काम ध्यान रखेंगे, तो हमाएं जो कारें करने में कुछ शलता है, नि स्थिकार होती है कि नहीं, तो कोई भी काम है मिलता है, क्या हमें उसकी पूर्ण जिम्मेदारी लिना, सहज रुप सस्थिकार है के लिए, इसको आपने आपने देख सकते हैं, वैसे ही, taking more initiatives, आगे बढ़कर पहल करना है, एक होता है कि कोई बात, कोई काम आपको कहा गया, और जितना कहा गया, उतना आप कर दे रहें, दूसरी बात होती है कि मागे बढ़कर पहल लेते हैं, पहल करते हैं, और उसको खुझ से हम बेतर से बेतर बनाने का प्रयास करते हैं, तीसरी बात है कि doing more and talking less, अधिक करना और कम बोलना, तो ये भी एक ज़रूरी बात है, कई पर क्या होता है कि हम कोई कारे करने जाते हैं, उसमें जो भी मातरा में हम सफल होते हैं, उससे हो सकता हम अपने मुल्यांकर में चूप करें, और अपने बारे हम बहुत सारी बाते करने लगते हैं, या जो प्रोग्राम लेके चल रहे हम बहुत सारी बाते करने लगते हैं, तो अगले विक्ति भी हमारी बातों से आश्रफ नहीं हो पाता, तो अगर इस पे हमारा ध्यान रहे है कि हमें ज्यादा भागिदारी करनी है और कम अभी गर्ति करनी है, तो क्योगी होगा? चौथी बात है law of extra, अत्रिक का नियम, कि कुछ हम अपने आप से जोड़ कर विएकर उसको कुछ काम करते हैं, तो वो भी contribute करेगा, पुरे टीम के development, society के development में, हमारे स्वाइम के development में, then finishing what you start, आप जो भी शुरू करते हैं, उसे पूरा करना, कई बार ऐसा होता है कि हम कोई काम शुरू करते हैं, उसे बीच में हम छोड़ देते हैं, हमने अपने लाइफ पे बहुत सारे काम शुरू किये होंगे, बहुत सारे भ्यास शुरू के होंगे, बठ हो सकता है हम उसे छोड़ देते हैं, नेक्स बात है emotional resilience, भावनात्मक लखिलापन, इसका मतलब यह हुआ, यह भाषा तो जो लेक्ती हैं, इन्होंने दिया, उसका मतलब इतना यह हुआ कि हमें कई सारे उतार चढ़ाव करने पड़ते हैं, जैसे अपने college में, उनिवस्टी के सहयोग से आपन काम शुरू किया, वठोसे पर डिरेक्टर बदल गए और अगले जो डिरेक्टर आये, उनकी तरफ से उत्साह नहीं दिख रहा है, तो कारिक्यम धीमे पड़ जाते हैं, लोग की संख्या घटने लगती है, कि नहीं, ऐसा होता है, तो कई बार आप इंबराश किल करते हैं, तो हमें अगर अपने आप में सही समझ, सही भाव के लिए काम करने की प्रणा बनी हुई है, हमको स्वय में अस्क्रस्ता बनी हुई है, तो बाहर की घटना हैं बहुत प्रभावित ही होता है, बलकि हमको दीखता है, कि ये बी एक आउसर है मेरे लिए, मैं अपनी तरफ से तो ये कहूँगा कि हर परिषिति एक उसर है अगर आपको कॉलेज में फैल कर काम करने की अनुकुलता बनी हुई है तो बढ़ी आउसर है आप अधिस्टिक लगों साथ जूर के काम कर सकते हैं बड़ा कीम बना सकते हैं साइटिक लिए मेजर उसे भागदारी कर सकते हैं और इतनी बात को लेकर किनी का कोई प्रस्म हो तो हैं बेज कर सकते हैं यह सेकंड पॉइंट जो है आगे बढ़कर पहल करना इसमें हम थोड़ा पीछे रह जाते हैं इसी मुद्धों पर बात करेंगे इस तरह के मुद्धे जो है ना हमारे कारकम से जुड़े हमारे अपने इंटर्परिणर के तरफ देखना है या मुझे बनना सोच रहा हूं तो हमेशा आदमी वहीं पीछे रह जाता है ऐसा मुझे लग रहा है हाँ आद लिखिरा जैसे माल जिए हम अब करेंगे बरब करें तो कुई प्रफेता आए करेंगे होना है अब पहल कर सकते हैं कि अपने वहाव सजग होने के उसके लिए हम काम कर सकते हैं कुछ अपने इनिशेटिव ले सकते हैं नए नए तरीके डिजाइन कर सकते हैं यह बात हो जाए बिल्कुल मतलब तीम लीडर बनके ही काम करने जब तक आप पायल नहीं करोगे वो काम होगा नहीं जी भया एक इंपर्टेंट बात है जो यह व्यक्ति भी कह रहे हैं कि एक होता अंटरपर्णरशिप और एक होता अंटरप्लाई तो भले ही आप लीडर नहीं है परन्तु आप टीम में ऐसे काम करें जैसे कि जिम्मेदारी आपके उपर है इस टीम को सफल बनाने की जी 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 तो अटरप्लाई कि हम खुद से सोचते हैं पुरी जिम्मेदारी के साथ अगले इंपर निर्भर नहीं है अगला जब आदेश देगा तो इसका अनुसर काम करेंगे नहीं हम खुद इनिश्यटिव लेते हैं जी भागी दारी तो निश्चित रुप से करी सकते हैं ना पहल करने की बात है तो जब वो करता हूं कि सारी जीमेदारी मुझे ही पर फूप दी जाती उस समय थोड़ा हतो साही मैंसूस करता हूं लगता है क्या कि यह जो आगे बढ़कर पहल कर रहा हूं तो यह हमको एक अलग से बढ़ देना गया है तो क्या ये हमारा जो सोचना है या जो हमारा विचार आता है तो ये विचार माना मतलब सही नहीं है और करूं क्या इसके लिए तो होता है क्या उसमें रूची कम हो जाती है तो आज कि अधिन जो गटनाओं से प्रभावित होते हैं, हमने पहल की और परिणाम सार्थक नहीं आया, तो हमारा उत्साह चला गया, इसका मतलब कि हम बाहर जो घटना हो रहे हैं, उसे प्रभावित होकर कारकम बना रहे हैं, तो आज कि दिन जैसे अनुकुलता बनी वे सिस जी समान में आया दिए, तो ये वे काम की पूल जिम्मेदारी इना, तो जिम्मेदारी स्विकारना एक बात है, देखे, दो शब्ध है, भागिदारी और जिम्मेदारी, जैसे हमें कोई समान उठाना है, कई लोगों ने मिलके हाथ लगाया, सबकी भागिदारी हो, समान को बigkeiten कर लेता है के समयान को नहीं देना, उसकी जिंव्मेदारिहा हिए है कि कि कहरा हूं क्या लगता है इस ए वाध ठीक है कहना एक खुन आ श Τथिक है कहना, कि कुई उन मीटिंग सो सुचारू से चलने के लिए तीन चीज़ जरूरी है, अगर face to face मीटिंग की बात करें, पहले, कि एक अस्थान नियत हो, निश्चित हो, एक समय निश्चित हो, और एक व्यक्ति निश्चित हो, जो वहाँ पर पहुंच जाएगा, यह जो व्यक्ति है, जो उस ऎकंधारी दस्तान पर इस समय पहुंच जाता हूं, उसको मैं सुनिश्चित करता हूं, तो मै της toi. तो भागीदारी से आगे बढ़कर जिम्मेदारी तक जाना है, भागीदारी तो हम कर लेते हैं अगर अनुकुलता होती है, बट अनुकुलता हो या प्रतिकुलता हो, गर मैंने जिम्मेदारी स्विकार ली, तो उस कारिकम को मैं बनाया रखता हूं, तो जारी रखता हूं, त जैसे अभी भी देखें हम टीम में काम कर रहे होते हैं तो हमें कई बार रिमाइंडर्स देने पड़ते हैं या रिमाइंडर्स लेने पड़ते हैं ठीक है यह और बात हो सकती है कि हम इतने सारे काम हो जाते हैं कि हमें रिमाइंडर्स की ज़ुरत पर जाते हैं पर हम देखें क अगर हमने जिम्मेदारी स्विकार लिए तो एक्स्क्यूज देने की विज़ुरत नहीं है और यह अपके परिवार में भी अभ्यास में आ सकता है आपके परिवार में भागिदारी हो रही है तो परिवार में कोई काम होना है आपने निश्यत के लिए अपने जिम्मेदारी स्विकार लिए तो फिर यह तीम आप नहीं करेंगे यह सफलता तो बहुत सारी बातों पर निरभर करेंगी उसमें मेरा प्रयास एक तरफ है परन्तों बहुत सारी और जो लोग की भागिदारी है जो भुतीर असाईनी घटनाय घटने हो तरफ हो तरफ है आltर डिंवारी केट्षिम्मेदारी ले सकता है कि परिवार्त सभूं में मेरी जीम्मेदारी क्षिब स्भविज सस्वाइब करद एक इंडेयर बात सुन रहे हैं ऐसे किस तरब है तो भी मुझे किस तरह से पुर यह गतीमान रखना है वो मेरी जिम्मेदारी तो आप आएंगे धरी-धरी रास्ते निकलने लगते हैं आपके clarity को आपके commitment को देखते हुए रास्ते बनते जाते हैं तो यह भाव हमारे अंदर आए जिम्यदारी स्विकारने का जैसे कोई काम आपको एक बार दे दिया गया तो फिर लॉट के पहले व्यक्ति के पास ना आए फिर आप खुद लॉट कराएं और कहें कि इसमें यह चीज़ अगर जोर दिया तो काम ज्यादा ठीक से होगा ऐसा न शुकारने वाली बात ठीक है है यह तो वितकoo समझना आ रहा है वो सही बात करें आप लेकिन आ समय smय स्विकार भी रहे ना तो अपनी योगिता का आखलन करेंगे तो हम अपनी योगिता का आखलन करेंगे जिम्मेदारी ली है उसका जो परिणाम आ रहा है जहां पर हमने ली है उसका मुल्यांकन भी तो होगा भी है बट यहां पर नाम से नहीं होंगे है न हमको देखता है कि फल पर नाम में तो बहुत आची हो कि योग से योग है परणतु जो मेरे भागिदारी है मेरे नदर जिम्मेदारी का भाव है वो तो निश्चित है पहली तो यह पहली बात दी कि यह गए काम की फुर्ण जिम्मेदारी स्विकारना दूसरी बात है कि नए इनिशेटिवस देना अपने आगे बढ़कर खुछ से इनिशेटिवस देना तो नए कारियों के लिए स्वच्छा से कारे करना जैसे मैंने देखा कि विडियो एटिंग का काम नहीं कहता है उन्हें बहुत सारे स्वच्छा से हम आगे बढ़कर इनिशेटिव ले रहे हैं जुम्मेदारी स्विकार रहे हैं यह काम मैं करके देखना चाहता हूँ अपने आप से पहल करना और फिर धीरे-दर योग्यता विक्सित करना ऐसा नहीं कि हम कोई कारे करने से पहले पूर्ण विक्सित हो जाते हैं पूर्ण योग्य हो जाते हैं ऐसा कभी नहीं हो पाता कारे को करते हुए हम अपने आपको जासते भी रहते हैं जीकर देखते भी पहल ही ना करें हम गलती हो जाए लोग हसेंगे मेरे बारे में अपमाज़नाए बाते करेंगे तो हम कभी आगे बढ़कर को इनिशेटिव लेही नहीं पाते इन फरक्ट आप देखें तो पुरा जो वैले दिकेशन का काम शुरू हुआ इसी प्रकार शुरू हुआ कि करना तो प्रेट को शुरू होता है और आतिन देखिए तो आप सब लोग के भी कही न कहीं पहल लिये जा रहे है जो जिस कॉलेज में है वहां पहल कर रहा है कोई गाव महले में पहल कर रहा है कि ने और फिर उस क्रम में धीरे-देरे अपनी योग्रिता विसीद करना अगर हम इतिजार करेंगे कि पूरी तरह से जब समझदार जिन्मेदार हो जयेंगे तो भागीदारी करेंगे तो होंगे ने क्योंकि भागीदारी करते हुए हम समझदार जिम्मदार होते हैं, तो वो भी अपने आप में एक देख पाना कि क्या मेरे अंदर ऐसी निष्ठा तत्परता बन पा रही है, इसका मुल्यांकन क्या हम कर पा रहे हैं, तो इस दूसरी बात है, इस स्वयम से पहल करना है न, और हर वेक्ति महचूस करें कि मानुवी परंपरा की जिम्मेदारी मेरी है, अब देखेंगे कि जितना भी आप कर पाते हैं, उसमें आपका विकाफ्त तो सुनिषित हो जाता है, आपका लक्षि. विदी, कारकर्ब तो निष्चित हो जाता है, कि नहीं, ये दूसरी बात हैं, तिसरी बात है कि दूइंग मोर टॉकिंग लेस्ट ज्यादा काम करना और कम बाते करना तो अभी थोड़ा सा देखें तो हमारे समाज में थोड़ा सा अधिक बोलने का भी प्रचलन है कि जहां बैट गए हम लोग बहुत सारी बाते करने लगते हैं कई बार शुरुआतों सार् करें लिडर्शना करें लिडर्शना करें तो हम उसमें अपना समय लगाएंगे और भले हम कम प्रॉमिस करें और उसे ज्यादा हम डली वर करने का प्रयास करेंगे यागर टीम का हरवें की सोचे कि मुझे मुझे प्रॉमिस कम करना घूलिवर जादा करना तो आप आउटमूट करण सुपर आएगा जतना हमने एस्टीमेट के व्यादा काम हो जाएंगा कि नहीं है और पर सही मुल्यांगन करना अपना हर चल्ट यह तो हम सब प्लिए जरूरी है और जब दूसरे के साथ हम कुछ शेर भी करने हैं तो आपको शेयर करेंगे अधिने कि यह दो कि एक तो बेकार के लोग है इसे कुछ उम्मीद नी रखी आ सकती है अब जह हम हथोज़़साहित हैं, हुछ लोग और हथोज़साहित कर के अपने साथ I यह भी एक negatif factor जहां आफंगा में नकसाने वाद ही बात जैंग二 हम अपने आप में देखें कि हम अपने आप में फील करें क्या हम contribute कर सकते हैं दोसरे से जब communicate करें, तो हम कर सकता है थे उसे कम बताएं BUT उसे जब से ज़्यादा काम करने का प्यास करें. अगली बात है कि अपिक्षा से कुछ अधिक करना. तो जैसे जितना हमारे कारकाम से एक अपेक्छा है, उससे हम kusz और अधिक करने का प्यास करते हैं, तो जैसे हम जिस भी कारकाम में लगे हैं, कोई प्रोजेक्ट में ही लगे हैं, कोई Глав अक्तिउटी में ही लगे हैं, उनके responses को भी note कर ले जाए, तो एक morning session के एक अच्छा effective बन गया है, frequently asked questions की एक list बन गई है, तो उसके responses note होने लगे है, उसके अपने को लगता है कोई कमी है, कोई कसर है, हम उसके लिए कुछ नए तरीके निकाल सकते हैं, तो हम उसको सोच लेते हैं, उसको करना शुरू कर देत हैं, तो दूसरा हम खुछ से सोचते हैं, कि हम इससे और क्या ज़्यादा output दे सकते हैं, और क्या बेहतर कर सकते हैं, अगर हम सिल्दोलपन की बात करें, तो अभी हम लोग अभ्यास एक, अभ्यास दो कर रहे हैं, तो हम देखें कि एक-एक step में और क्या बेहतर धंक से हम दे या के नए एक अभियास कोसे नहीं, तो अभियास ज़रूरी है यहार है तो जैसे अभी हम लोगाईां कॉप कर भी रहें, बत्साहाय में भी यह अभियास को करते रहना तलिए हम यहाव को सजक्ता पूर्वक देखपाई हम व्योस्ठा को ठीक से देख पाय है समंद को ठीक से देख पाए ऐसा ने की जब तक सेशन चल रहा है हमारा अभ्यास से बनावान permitted session उबर हो गया हमारा अभ्यास बुं गया इसा नहीं गई SS स्वयम से नयने स्किल्स सीख पाएं अभी बहुत सरे स्किल्स पढ़ रही है और बहुत सरे नयने अभी किसी पुस्तक को ट्रांसलेट करना बहुत ही सरल हो गया है पहले बहुत मुश्किल था Google तो आप देख पाएंगे कि वही चीज़ जो आज तक हम कंपनी में परफॉर्म करने के लिए कॉलेज में प्रमोशन के लिए नेमें फिर्म ले शायद प्रयोग करते अगर हम उनी स्किल्स को मानौल अच्छी के रुपे प्रयोग करें एक वॉलंटरी वेसिस पे हम उसको सीख कितनी बढ़ सकती है अभी भी देखें तो पूरा कारक्रम जो मुल शिक्षा का है एक वॉलंटरी वेसिस पे आगे बढ़ रहा है कि इसी कोई रेमुनरेशन नहीं मिल रहा है सभी अपना समय लगा रहे है कि यह लोगों ये भी तैक कर लिया कि जितने हमकों सुविदा कमान पढ़े और बहुत हो गया तो तकनीकी नहीं नहीं आ रही है बदल रही है अगर हम उसको अपडेटेड रखते हैं सीखते रहते हैं और इसमें कोई सीखने में कोई अपने सीमा मानने के जुरूत नहीं है ऐसा दिखाई जाया कि जिन्होंने कभी कम्पीटर नहीं चलाया उ अगर हमें हर वेती तक सही प्रस्ताव पहुंचाना है तो क्या इस्किल सुपयोगी हो सकते हैं अगर हर परिवार में समुधिस उनिशित करनी है क्या इस्किल सुपयोगी हो सकते हैं हमें घर में ही कोई पादन शुरू करना है क्या इस्किल सुपयोगी हो सकते हैं कि में फि इसको prokrasination कहते हैं तालने वाला काम कि शुरू तो कर दिया, कभी पूरा कर लेंगे, आज नहीं कल लेंगे, और नहीं कल नहीं, परसो कर लेंगे, कि नहीं हम टालते जाते हैं और कई बार हम काम सुरू करते हैं, इसको बीच में हम छोड़ देते हैं, भई हमें ऐसा लागा कि परिवर्टन लाया दो दिन किया फिर उसको अमने ड्रॉप कर दिया तो यह भी एक अभ्यास हमारा बन जाता है कोई काम शुरू करना उसको बीच में ड्रॉप कर देना अगली बात है कि बीच में रुपना शुरू से अन तक योजना बनाना है जैसे आप आएंगे कई बार मान लिजे हमें एक वर्क्शॉप यह और्नाइज करना है तो हम उसका पूरा सेशन प्लाइन बना लेते हैं अगर फेस की फेस वर्क्शॉप की बात करें ठीक है लोगों क यहां पर पूरा वर्क्शॉप जला खाने पीने के जगह थी वहां जो सफाई करनी है वह कौन करेगा उसके योजना ही नहीं बनाई तो वर्क्शॉप तो हो गया है न हम सब लोग कठा हुए अच्छे से बाचित किये पर तो वह जो बचा हुआ काम और किसी और की जिम में अब वह परिशान हो रहा है तो कई बर क्या होता है कि किसी काम के समापन के बारे में हम योजना नहीं बनाते प्लैनिंग नहीं करते हैं कोई डिटेल प्लैंग नहीं रहती है इन फैक्ट जपान में जो ट्वालिटी मेनेजमेंट की स्किल्स प्यार हुए तो उसमें एक इं हो गया उसकी रिपोर्ट मननी है सा कम्यूनिकेशन होना है जो और जो फैल श्रों में जाकर नई जूरनी है कई बारा हमसे नोर भी कर जाते हैं तो ठीक समय फिनिश नहीं किया काम को, हम कीचन में खाना बनाने गया है, हमारी यूदना क्या थी? इतने समय को खाना बना लेना है, बट खाना बनाने के बाद हमको चुला साफ करना है, बरतन साफ करना है, बरतन को सही जगा पर रखना है, यह हमारे ध्यान में नहीं है, अब पार्मेटिंग के जुरत रह जई है न इसे में उडारन ले रहा हूं ऐसे बहुत सार उडारन हो सकते हैं तो वर्क्शॉप भी करते हैं हम लोग ऑनलाइन तो वर्क्शॉप बाद हम फ्लेक मीटिंग करते हैं आप असमें इसमें पूरे वर्क्शॉप का मुल्यांकन हो जो सेल्फ फंडेट एफडिपीज हो रहे हैं उसमें भी जरूरी है कि जो वॉल्टियस की टीए में आपसे जाले क्या कमी रहे गई क्या अच्छा रहा और इसको कैसे बहता खटन से कर सकते हैं तो जो भी इनिशेटिव ले रहे हैं उसको पूरा करना जो रेगुलर प्रोग्राम से उनको भी कंक्लूड करना समापन करना पुरी तरह से इसको बीच में छोड़ना नहीं और मैं यह ब इतनी बात पुरेगा कोई नीगा कोई प्रश्न हो तो यह बहुत सारी संकेत में दे रहा हूं आप इसे डूज और डोंस की रूप में नल लते हुए खुद में जासे तो ज्यादा उप्योगी रहेगा सर आपने जो लॉप एक्स्ट्रा कहा उसके बारे में मैं छोटा सा शेरिंग देना चाहता हूँ भी बेलकुल यह जो आपने बात रखी है लॉप एक्स्ट्रा यह काफी बड़ी चीज होती है मैं इसे थोड़ा मानता हूँ कि जरा सा ज्यादा थोड़ा सा एक्स्ट्रा तो इसमें मेरा अनुभो मैं ज़स शेयर करना चारा हूँ कि हम लोग एकाद बार किसी दुकान दार से मुंग फली लेते है और देता है और जब वो उपर से दो चार मुंग फली और एक्स्ट्रा द दो घर thé the और थ्मक को बड़ी खुश राणनन्द होता है इसी तरह से हम लोग हमारे काम में भी हम लोग सोचते है कि मैं तो हमेरे इक्स्ट्रा काम में हमेर और मेरे सोचता हूँ कि अक्स्ट्रा कि 살짝 कुछ श्यादाह कुच killer सं तो नहीं त्षोड़ा समय यह कुछ ज्याधा कर सकता हूँ, तो हम लोग कहीं ऐसे बड़े काम कर जा सकते हैं, जो निरंतर हमने थोड़ा सा एक्स्ट्रा वाला नियम हमने थोड़ा सा फालो करना शुरू कर दिया, तो इसके लिए मैं तो मेरी टास्क की लिस्ट बना लेता हूँ, पूल आप लिस्ट की जह लोगों से हटके, थोड़ा सा कुछ तो भी एक्स्ट्रा हमारे महाविद्याले के लिए, कॉलेज के लिए, डिपार्मेंट के लिए, या हमारे कलीक के लिए, या हमारे फैमिली मेंबर के लिए, कुछ तो भी मैं कर रहा हूँ, और यहीं से मैं सोचता हूँ कि मुझे एक्स दूसरे के लाइफ में और कुछ कंट्रिबूट करने काम सोच सकते हैं, बिल्कुल. बढ़िया प्या, और कि निया कोई प्रशन हो? नमस्ते सर, नमस्ते. सर, आपने जैसे बुला है कि किसी भी काम को मतलब पूरे उत्साह से करें और बीच में छोड़े नहीं काम को. वो उसमें से, माली जै कोई कह रहा है कि मैं ये काम नहीं कर पा रहा हूँ. और हमने अपना काम भी कर दिया और उसका उत्साह से ही किया. उसका भी कर दिया. अब जो दूसरा और तीसरा है वो सोचता हम क्यूं करें? वो भी उससी आदितन मकलब जो बीच में छोड़ने वाली आदत से मजबूर हैं जो लोग, उन्होंने भी छोड़ दिया. अब अब अखेले हमारे उपर सब के काम का बोज आ गया. और माली जै हम फिर भी लगे लगे उसको अपना और उन तीनों का भी कर दें. तो यह कहा जाता है कि यह काम तो जादा था ही नहीं, यह तो एक व्यक्ति भी कर सकता था. तो अगली बार कह रहे हैं कि तुम ही पूरा करो. पूरी उर्जा लगाई, सर, कि हम अपना भी करते रहे, उन तीन का भी करते रहे, कि काम हमें आदत नहीं है बीच में छोड़ने की, तो हम पूरा करें लक्ष तक पहुचें, ऐसा हुआ मेरे साथ हुआ था, एडमीशन के टाइम, चार लोगों को दिया गया था काम, कि चार ल आप ही पूरा करोगे, तो ज़्यादा उत्सा दिखाने के बाद, कई बार वर्कलोड इतना दे दिया जाता है, कि आदमी परेशान हो जाता है, इसके लिए क्या करें, सर, वही, तो जब हम कारे की बात करते हैं, तो कारे के साथ हम पहले इसके ब्योहार को भी ध्यान देंग और वहार के मुल में समझ इसके बिध्यान देंगे, तो इसमेरा म πरहा करेंगे हैं, तो कोई लागोनमाद के लिए कोहिं Nos جए पहलेन, कोई भाज, तो जो कान पिया जारहा है, उसके मुल में समझ नहीं है, तो एसी स्विध में तो हमारा वर्कलोड बढ़ सकता है, वही परंति जो काम देरें उनके साथ और करेंगे करते जाएंगे वे पर हमारे संपने का समय कम हो जाएगा तो आपके लिए समय कम हो जाएगा , पिर मतलब हम अगर चार का काम करेंगे और अपने आपका तरसको भी बात करेंगे ना फिर वाफ हतावत है समझ को तो केंदर में रखना ही है रखना ही है तो सबसे पर आपके पर एक वर्क्षाप करें हम से कम कुछ सेशन तो करें ताकि जो हम काम करने जा रहे हैं उसका रोल रिस्पोंसिशनी ठीक से क्लियर हो क्योंकि मैं भी जो आप रखने उनको इंपलिमेंट करने के इतना तो तेख ही रही हूं कि हम लोग स्टुडेंट्स के साथ काफी जादा प्रोजेक्स में इन्वार्ट रहे हैं महां पर स्टुडेंट्स की भागीदारी उस तरह से सुनिष्चित नहीं हो पाती जैसे हमारी उसकी है तो उनका क्यूंकि बहुत पहला हुआ वो रहता है कि उन्होंने समेस्टर एजाम भी देन करें और इसको इन्वाल कैसे करें अपनी प्रोजस तो समझ से करनी ही है तो कॉलेज में भी हम कॉलेज के पूरे एजुकेशन को वैली बेस प्राट ले तो काम करेंगी वैल एजुकेशन सिल को इस्टैबिश करेंगे लोग साथ वर्क्शॉप करेंगे मेरा तो यह करें कि हर कॉलेज में हफते में एक बार तो सब लोग साथ में बैठें कुछ मीटिंग में कोई डिस्कॉशन हो कम से कम जो लोग वर्क्शॉप के वे हैं वो तो आपस में मीटिंग जरूर करें और फ्राट टीम को एक्स्टेंड भी करें जो नए लोग उनको भी जोड़ ल कि यह भार घटनाउं से प्रभावित नहीं हुए हम किसी प्रयाश से सफल हो गएآवeshित हो गया अति रूछ हो गया हमने तो मैदान मार ली ओन यह सब तो छोटे-मोटे मेरे बाहा हम के काम है और असक्टापल हो गए तो मैं तो किसी योगी नहीं किसी काम का नहीं कुछ प्रयास है उसको जारी रखना इसे कई बार मैं कहता हूँ कि हर परिसिति एक आउसर है आज इन सिस्टम में उकुलता है तो एक तरह का उसर है पर जामपल पैंडेमिक आ गया पैंडेमिक में हम लोग घर से बाहर नहीं निकल पा रहे थे इंट्रेक्शन बंद हो गया थे वह परिसिति एक आउसर बना ओनलाइन प्लाटफोंपे काम शुरू हो गया और बहुत अच्छा काम शुरू हो गया लॉग्डाउन के दुरा नगार देखें तो यह आउनलाइन प्लाटफोंपे अम लोग पूरे देश बर के साथ यह से कनेक्ट हो पाया जो पहले हम लोकली तो फिर अपने आप में तो और अच्छे से काम कर सकते हैं एक लॉग्डाउन का दरान एक स्टेट्मेंट भी चलता था कि वेन्यू कैनट गो आउससाइड गो इंसाइट तो कई प्रणाट चुनौतियां हो सकती है तो इस्टम में प्रोविजन बन गया तो अच्छी बात ह प्रोविजन नहीं बना कोई बात नहीं प्रोविजन क्रियेट करेंगे इसके लिए काम करेंगे जितना प्रोविजन पहले से है उसका फदूप्योग करेंगे इंसा कभी भी आप देखें तो एक जिन में तो नहीं शुरू हुआ उसके पहले अगर आप देखें तो गाउं जो कॉलेज में बच्चों के बीच में कुछ काम शुरू हो गया। हीद की कामना नहीं है। को के काम शुरू है काती के लाव के लिए काम के लिए काम कर रहे हैं। यहां के दिन अच्छी बात है कलको सकती है। पर उस प्रतिकुलता में भी आपको एक नई तरक्तन उकुलता दिखाई देगी, अपने उपर काम करने की, हो सकता है जिन कारणों से प्रतिकुलता बनी, उन कारणों को और विचार करने की, जो स्वाट एनलिसिस की बात करते हैं, strength, weakness, opportunity, threats, तो हम हर आउसर में जाकर उसका अ और क्या weakness है, क्या नए opportunities है, क्या threats है, तो जो skills को हो सकता है समाज में आज की दिन, फिर कुछ पादन में लगाया जा रहा है, उसको हम अगर यहां पर सदूप्यों करें, मानुलक्ष के अर्थ में, पांच आयाम में, तो बहुत सारा काम हो सकता है, शुच्छा के चेतर में, स्वास के चेतर में, समाजी के चेतर में, बहुत सारा काम हो सकता है, और गलतियों को करने से डरने की जुरत नहीं है, हम गलतियां नहीं कर रहे हैं, यह भी हो सकता है कि हम प्रयास भी नहीं कर रहे हैं, अगर हम कोई प्रयास ही नहीं कर तो गलती भी नहीं करेंगे, तो गल स्क्राइब भी सकते हैं उसके ऊपर अपने अंदर काम कर सकते हैं तो यह जो यह जो बात है बहुत महतुपूं हैं इससे अगर आप इस चीज को ठीक से अपने आप में देख पाएं तो फिर आप बातवांट के नुकूलता या प्रतिकूलता से बहुत प्रभावित नहीं होते हैं आपकी गती निश्चित बनी रहती है आपके बाद जो 24 गंटे का समय उसका तो सब करी सकते हैं जहां भी हो हम सब में यह छमता है कि हम में से किसी को भी कह करो इसटा कशो आता विए को जितेक तो कर रहे हैं फिर वीड़ा इतना चाहन हेही ख़़ए सिस्टम तो जो चीज 혁 कर रही है सबublikस करना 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 धुए से कम करना हम फुल्ल्यांकन करते रहेंगे हमने जो ऑनिशैटीव इसलिए है जो काम कर रहा है उसके ज्यादा ध्यान देंगे जो नहीं काम कर रहा है ठीच है उसके कम ध्यान देंगे उसको परिनप करेंगे हमने जो मेजर सोचे अगर हो है ठीक काम कर रहे हैं उसके फल पर नम आ रहे हैं तो उसको उनर मुल्यांकन करेंगे उसके बहतर हम सिस अपने मुल्यांतन को सुनने से घवडाने की जूरत नहीं है ऐसा नहीं कि दूसरा हमारी कमिया उजागर कर रहा है बलकि दूसरे के पहने से हमें अपने उपर दिखाने थे कि और क्या काम करना है तो एक फीड़बेक बहुत जरूरी है अगर हम फीड़बेक लेते तो फिर हम हमारे योगेता को और कहां विक्सित करना इसका पता नहीं चलता है जैसा अगर तो हम पाएंगे कि हमारे भाव विचार में परिमाजन शुरू हो जाता है, हमारे स्वास में बरहुतरी दिखाईजर लगती है, परिवार में आपस में आर्मनी हो सकती है, अगर हमारे जिम्मेदारी का भाव हो, हमारे अंदर उनिशेति लेने की तत्रिया हो, तो थोड़ा सा सतर्क्ता है कि मैं कुछ बाते कह दूं यहां पर ताकि इसका हम पदूपयोग करता है तो यह जो लिखित गुण है ब्रहामग हो सकते हैं यदि सही समझ और सही भाव को सदूपयोग ने किया जाए जैसे कि हो सकता कि हम यही सारे टैक्स सुमिधा संगले के हो जाए जै कोछ सुझाओ है इसका सभूपयोग भी कर सकते हैं पर यदि हमको दिखते है कि मेरा लक्ष्ज स्वयं में तो गण वहम तक multif prayer और यह बात हमको ध्यान में बना तो हमारा सुख सम्वेदी का नहीं दरता है। तभी हम इसका ठीक्टी सदूपियों कर सकते हैं। हम बहतर और तरीके निकाल सकते हैं। जो साथ बिंदू में ने कहें आप से और उसे बहतर बिंदू स्वयम में सही समझ सही भाव सुनशित हो और फिर हम शेयर करें एज़ा टीम समाज के विकास के लिए इसलिए में बात बहे जा रही है कि कुछ जब करती है कि की तो अगर आम हम थीक से लेके चले एतफंप कामने कर रहा है कि अगर देखें तो अभी 500 लोगो चांक से काम कर रही है तो इसलिए बड़ी संब्सक्राइब हो सकती है 600 लोगो सकती है यह जो जिन से इंटरक्शन हो पा रहा है नहीं तो लोकल लेबल बहुत सारे लोग काम करते हैं, मुलिश इच्छा के लिए, वैली बेस्ट एजिकेशन के लिए, उनिवर्सल इमन वैलीज को ठीक से स्थापित करने के लिए, और उसके क्रम में फिर बाती आयाम पर भी हम काम कर सकते हैं, तो आउटकम यह है कि परिवा करते हैं, तो पूरी बात को समत किया जाए, तो स्वैम के विकास से, समव का विकास होता है, जिसे समाजी की विकास होता है सांध होता है सुस्रे स्प्राइब करने नहीं हर इनिशेटिवें慨 दू कि सेबिल के नहीं मेश शांतिuk में कोетрिकी हम जेके हैं जो नीशेटी है प्रयास होता है समाजिक विकास मे stem उकिने कहलए। और निष्ठा जरूरी है हमारी तब ही हम उसको एक फल परणाम वांशिक फल परणाम तक पहुचा सकते हैं और उसके लिए मैंने आपसे साथ की पॉइंट्स है कि हाथ में लिए गए कारे की पूर्ण जिम्मेदारी लिरना आगे बढ़कर प्रहल करना अधिक करना और कम बोल अत्रिक करने का प्रयास करना आप जो शुरू करने उसे पूरा करना अत्मक लचिला पर मतलब उताच रहाओं से प्रभावित नहीं होना बाहर के फल पर नाम से और एक फीडबैक लेते रहना इस साथ बाते मैंने आपसे कहीं एक सुझाओ के रूप में मठी हम सब के लिए आत्म विश्विशन के लिए स्षचाओ के रूप में है रेफरेंस की रुप में देखें तो अपना बुक है इसका मैंने कंटेंट लिए है अब मैं आपके प्रीह नमस् Sandal नमस्ते म defenses पूषन चारा था अभी आप चर्चा कर रहे थे कि हम अपनी चर्चा को कहीं भी से गली मोले में या दोस्तों साथ में बात करते वे शुरुआत कर सकते हैं तो हम शुरू शुरू कहां से करें मतलब जैसे थोड़ा सा समय अपनों मिला मालों कि 10-20 मिट का समय मिला हमको तो दशबिस मिलें क्या चर्चा करना ही चाहिए है तो यह प्योंगी बात जो हरु दिखाई देती है अगर आम समझ समद्ध को प्लेश करें यह बात 5 तो व्यक्तिकों के आपको सुविदा की ज़रत है कि नहीं तो सुविदा आपको संबन्ध है कि नहीं परिवार में क्या दिख रहा है जो समझ्धा के भाव में आपको प्लेश कर दें इतना भी समय हो उसका पूरी बात को फैला सकते हैं बिलूपने चाहर परिवर्थन्हें रखे हैं. लेकिन उसको अभी इस modern जमाने में उन्हों ने इंद्रपीनिशिप से अभी बातुर्पियां खेया से यह साफुब यैनोगों कर रहें संस्थान में भच्चों को पढ़ाने का ज्यानकारी और ग्यान बढ़ने का तो क्या ये उद्यमता का भी एक तरीका है क्यों नहीं तो हम आगे बढ़के पहल कर रहे हैं बच्चों के अंदर सही समझ सही भाव को निशित करने के लिए पहल करते हैं और उसकों को निश्ठा पूरव करना है हमारा रोल सिंपली क्लास में साथ परिमार्जन हो रहा है कि अगर पचास में काम पूरा नहीं हुआ इसी बात के लिए हर एक फैकल्टी 20 बच्चों के अंदर परिमार्जन से शिप करें तो बिल्कुल वह उद्यमिता का उधारन हम सिर्फ को पढ़ाने तक आपने आपको लिम्टेर नहीं रखेंगे बच्च आगे भी हम से कनेक्टेट रहें और इन 20 बच्चों के लाइफ को तो हम शिप अपकरता है सही आपको में जी बहिए तो यह जो मेंटरिंग का है ना तो इसके लिए मैं अपने पहल से खुद पहल करके प्रिंस्पल को इसका परपोजल दिया तो बोले के ठीक है आप मेंटर पर करने के बाद हो क्या कर रहें कि आप ही सब कुछ उसका देखिए कुछ देखने के लिए पर आपने आप में जाचपरक कर पा रहें कि नहीं तो हमें देखना ही पड़ेगा जी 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 भैया आज पस्ट हुआ नमस्ते बढ़िया तो मुझेर का समय भी हो चला है एक बार बता दें जी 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 भैया समय तो हो चुका है आपका बहुत बहुत धन्यावाद भैया तो सबसे पहले तो उधमी मानव कौन है उधकी परिभाशा अना मैं मुझे लग यह उन लोगों के लिए होगा, जो entrepreneur है और अनके के लिए होगा और मैं उधमी हो बहुत वीजी हो बता है उस प्रियास में है वहर व्यक्ति ही उधमी है और आपने कई सारे key points पताए कि एक उद्मी व्यक्ति की मानसिक्ता कैसी हो तो हमारा ध्यान गया और काफी सारा काम खुद पर करना है ऐसा दिखाई दिया भया तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद session के लिए अभी हम invite करेंगे कुमार संभभ भया को तो आज का जो topic है समाजिक विकास हे तू उद्वेता भया उस पर अपनी बात रखेंगे नमस्ते कुमार भया नमस्ते दी मेरी आवाज आ रही है जी भया आपकी आवाज आ रही है भया मैं स्लाइड अपने को शेयर कर लेता हूं जी नमस्ते सभी को तो आज हम लोग इस मुद्वे पर बात करने वाले हैं समाजी विकास हे तू उद्ध्यमिता तो उद्ध्यमिता यानि entrepreneurship जिसके आज हम लोग काफी चर्चा करते हैं हर एक college में entrepreneurship पर टॉक्स हो रहे हैं discussions हो रहे हैं incubation centers पनाय जा रहे हैं स्टार्ट अप से जूर दिया जा रहा है तो एक बार ध्यान में आती है कि क्या उद्ध्यमिता का entrepreneurship का प्रयोग क्या समाजी विकास के लिए भी हो सकता है आज की दिन social entrepreneurship पर भी काफी चर्चा होती है उसी को ध्यान में रखते भी आज का हम लोग ने कि टॉपिक चला और इसके हम लोग अभी तर्चा करने वाले हैं तो समाजी विकास का अर्थ क्या है समाजी विकास का अर्थ है मार लक्षी पूर्थी होना तो समाज में साथ साथ रहते हुए हम एक common लक्ष रख सकते हैं common goal रख सकते हैं उसको अगर देखते त aware कि हम अवर्श्चा की पहिचान हो उससे अधिक उपादन पूर्वा पूरा करता है यसे हर परिवार में समूर्थी हो समाज में लोगों के बीचे परस्पर विश्वास का भाओ हो एक अभैता हो और प्रक्रिती में सहस्तित हो तो इसको अगर हम लक्ष को पुरा करने जाते हैं तो पांच आयाम दिखाई देते हैं शिच्छा संसकार, स्वाफ सहियम, उत्पादनकार, नियाय सुरक्षा, जिरिमय कोश ये पांच आयाम दिखाई देते हैं और ये भी दिखाई देता है कि इन लक्षों को पूरा करने के लिए अगर शुच्छा संस्कार पे काम किया जाए हर विक्ति में सही समझ, सही भाव सुनिशित होता है स्वाथ, सही मौरुपादन कारे पे काम करते हुए हर परivauga में समुर्द्धी और प्रक्रिती के साथ सही परिवार पे कारे करते हैं और समाज में अभावावड़ावन बनता है ये हमें ये किउजना कार्ज़क में की दिखाई देता है इसमें भी दिखता है कि अगर हम समधहाम से शुरू करते हैं तो परिवार में समधित सुनिशित हो सकता है, समधान से शुरू करते वे परिवार में समधित सुनिशित करते वे समाज में अभय हो सकता है, और इन तीनों में अगर हम ठीक से काम करें, यानि मानों के साथ अगर ठीक से काम हो, तो शेष प्रकृति जो पहले सही व्यास्था म है उसमें सहाथी तो बना रहता है जो अफ्था बनी रहती है अब अगर हम आज की दिन education system को देखें वो द्योग को देखें एन इंडस्ट्री को देखें एंजियो जो काम कर रहे हैं उनको देखें तो ऐसा क्या विधी हो सकता है ऐसी क्या प्रक्रिया हो सकती है इससे कि हम मानुलप्ष को पूरा कर पाएं इन पांच आयों के काम करते हैं तो उसके हम लोग अभी थोड़ा विमर्ष करते हैं आप उसमें बात्चित करते हैं तो जो कि रवको क Kun process को देखें तो वेकती में सही समस्काव है संमंध का भाव है संब्सका क्या है ऐनना सुड़ा क्या वाव पहचान नहीं है कि तो वेकती में समझ का भाव है संब्ना वहाए और गया प्रक्राया संगर क्ले लगा हुआ परिवारों में संग्रह के लिए काम चल रहा है सुविधा क्या शक्तास पस्ट नहीं है उसके कारण बहुत सारी समाजी समस्यां पूरीतियां शुरू हो रही है ज़्टा चाहर और एक दुस्टरे का शोफन करना सुविधा के लिए छलकपट करना पैसा नहीं कमाने के लिए यही जब फैलकर समाज में जाता है तो डॉमिनेशन, एक्स्ट्राटेशन, सकान भय, आतंग यह दिखाई देता है अब प्रकृति में दोहन शोफन दिखाई देता है इसके फल परणाम की रुप में देखें तो व्यक्ति में उनमाद दिखाई देता है कि हर व्यक्ति में साथ-साथ यह उनमाद भी बढ़ता जा रहा है वैसे ही समाज में आतंक, समाज में ज्यादा प्यानाफ होते जा रहे हैं अब हर देश के पास नुक्लियर बम होने वाली स्किती बनती जा रही है अगर ऐसा होगा तो धर्दी को किसी बार नस्ट कर पाएंगे एक बार करें तो जहां से भी शुरुआत करेंगे, व्यक्ति से व्यक्ति अनग, परिवार से परिवार बढ़ते चले जाएंगे और एक व्यक्ति में भी अगर मानोचतना वी जीने के लिए का परविता है तो मानवी शुक्षा से वेक्ती में परिमाजन होता है, वेक्ती में परिमाजन से समाज में परिमाजन होता है, और वेक्ती में परिमाजन से समाज में परिमाजन के बीच में एक कड़ी और है, जिसको हम कहते हैं कि समूम में परिमाजन होता है, टीम में ट्रास्फरमेशन होत तो परिवार से परिवार समूह, परिवार समूह से ग्राम, ग्राम से ग्राम समूह और करते वे, अगर एक परिवार में दस लोग हैं, और दस लोगे समूह की बात की जाए, तो गाउँ बन जाता है, और करते-करते हम 10 to the power 10, मतलब दस अरव लोगों के पूरे मानों के समाज के लिए योजना कारकम मना सकते हैं इसकी पूरी संभावना दिखाई देती है परन्तों में किस प्रकार से आगे बढ़ना है इस पे महसारा विचात बंता रहता है इसका डाइनमिक्स क्या होगा उसका मेकानिजम क्या होगा कै कैसे परिवार आपस में जूड़ेंगे इसके विमर्ष होता रहता है। तो आज हम लग जो सर्चा का बिंदू रखें उद्यमिता, क्या उद्यमिता का इसमें कोई सहयोग हो सकता है मानालच को पूरा करने में। कैसे विक्ति में उसे परिमाजन हो सकता है, कैसे टीम में डेवलप्मेंट हो सकता है, कैसे सोसाइटी में परिमाजन हो सकता है। उद्यमिता एक शब्द है जो वेस्टन लिट्रेचर से लिया गया है। पश्चिम में ये शब्द आया अंग्रेजी भाशा में। तो एक संदर्व मिलता है, एक जीन बैप्टिस्ट हुए है, पुरा नाम जीन बैप्टिस्ट से है, एक फ्रांसिती अर्थशास्त्री रहें, इन्होंने कहा है कि एक उद्यमी को ऐसे व्यक्ति के रुपे परिभासित किया, जो एक विचार पर काम करता है और लोगों के से बदलता है, कि उस प्रभाव को बदल देता है, जो एक विचार समाज पे डालता है, यानि किसी विचार का समाज पे जो प्रभाव पढ़ता है, प्रभाव पढ़ने की जो विधी उसको बदल देता है, यानि एक लोगों की दृष्टी में परिवर्तन ले आता है, तो ऐ अगर खुलिस्टिक सेंस में देखें, तो लोगों न भी इसको ऐसे देखने समझे का प्रयास किया है, कि मेरली कोई उद्योग खड़ा कर देना, कोई बीजनस स्टार्ट कर देना, कोई इत्पादन की नई प्रकिया जोड़ देना, इतना ही नहीं है, वलन को लोगों के वर्चन लाना, ऐसा देखने का प्रयास हुआ है, इस तरह से हम लोग अपने आप में स्वयम में निरिक्षन परिक्षन करते रहे हैं, अगर उस पिश्टिक देखें, एक समगरता के साथ, जहां मखंड समाजतार भाम व्यास्ता को लक्षी रूप में देख पाते हैं, तो अगर समगरती से देखें, उद्यमिता जो है महारा लगत्तों पूर्टी करने के लिए एक निष्ठा पुर्वक किया गया प्रयास है, यह से हीमन वैलिज का जो सारा यह प्रोग्राम चल रहा है, यह भी एक उद्यमिता का उदाहरन है, और आप सभी उद्यमी हैं, आप सभ समद्ध के प्रिटि बदलनी है, समाज के प्रिटि बदलनी है, उस रूप में इसे देखने की जूरत है, एक holistic sense में देखने की जूरत है, अभी जिस रूप में हम educational institutions में entrepreneurship पूर लेके चल रहा है, उसमें हमको लगता है मेरली बच्चे स्टार्ट अप कुछ शुरू कर दें, कुछ अपने साहस से कोई नई योजना कारिकम बना लें, कुछ पैसे कमा लें, वो यूनिकॉर्न में आ जाएं, बिलियन्स और डॉलर्स कमा लें, अभी हम कुछ उस तरह से लक्ष बना लेते हैं, जो एक, मैं कहूंगा, एक संक्रीन दृष्टी होगी, समग्र दृष्टी से देखें, तो हमें मानोलक्ष को पूरा करने के लिए क्रियास करने की दृष्ट है, उसमें ये भी चीज़े शामिल होगी, जब हम मानोलक्ष को पूरा करने की बात करते हैं, तो एक व्यक्ति क्यों धनाध्य हो जाए, और बाकी परिवार को कुछ न मिले, बल्कि हर परिवा एक holistic sense में देखें, तो entrepreneurship को हम इस रूप में इंटर्प्रेट कर सकते हैं, क्या लगता है, ये बात कहना ठीक है, ये बात कहना ठीक रहेगा, कि अगर entrepreneurship को एक holistic sense में देखा जाए, तो मानोलक्ष की पूर्टी की अर्थ में परिभासीद करना बनता है, और देखें तो इंटें मैं यह पा रहा हूँ कि समाज में बहुतेरे जो प्रयासु हैं इसमें वेस्ट में अगर हम अपने समग्द द्रिष्टी से देखें तो हम उनका सदुक्यों कर सकते हैं हो सकता है कि बहुत सार सी धांत बनाए गए सुमिधाव पारजन के लिए लाबन मात के लिए और ग्यांपल बट यदि हम समझ के साथ देखें तो हम उस तरह के प्रयासों का सदुक्यों कर सकते हैं इस तरह से परिवार में, समाज में, इतिहास में, परंपरा में इतने भी प्रयास हुए हैं, अगर हम मानालक्ष को केंद्र में ले आए, एक विवेक के साथ उनका मुल्यांकन करें, उनका हम सदुप्योग कर सकते हैं, उफित रिष्टी से आज का यह सत्र हम लों ने रखा है तो विकास के चरणों को देखें, तो स्वयम का विकास, मतलब स्वयम में परिमाजन होना, स्वयम में सही समझ, सही भाव पनिशिफ होना, जिससे समू का विकास होना, तो अभी हम सब एक समू के रूप में काम कर रहे हैं, एक तीम के रूप में काम कर रहे हैं, एक से दस, दस से सौ, सो से हजार ऐसे संख्या बढ़ती जा रही है, हमें एक टीम के रूप में काम करते हुए भी हमें कई चालेंजेज फेस करने पड़ते हैं, अभी ऐसा तो है नहीं कि टीम में हर वेक्ती में सही समझ सही भाव के पूर्णता हो गई है, सम्मंद का भाव पूर्ण हो तो टीम करते हुए हमें सेल्फ डिवलप्मेंट को विजुरत पढ़ती है, अगर मेरे वियहार से कोई आहत हो रहा है, तो मैं अपने उपर कैसे ध्यान दू, मैं कैसे सजग हो जाओ अपने भाव के प्रती, ताकि मेरे भावे पर इमाजन हो सके, मेरे वियहार में कहां चू के लिए काम करते हैं, उतना उतना हमारा सेल्फ डिवलप्मेंट भी होता जाता है, और टीम भी इतना सोसाइटी के लिए कमिटिद होके काम करती है, उतना टीम का हर मेंबर डिवलप होता जाता है, तो यह कॉंप्लिवेंटरी है, सेल्फ डिवलप्मेंट, टीम डिवलप्म कि मुझे ज्ञान के लिए काम करना होता है। जैसी बात हम लोग हर बार करते रहें कि एक छोर पर स्वम में अनुभाव के लिए काम करना है। दूसरे छोर पर सारभावं व्यास्ता भागडारी कर देगे। उस क्रम में ही यह डेवलक्मेंट के इन भी चरन दिखाई देते है तो अभी हम लोग कुछ चर्चा करेंगे। अगर उन बातों को देखें तो more or less वो do's and don'ts के रूप में हैं कि क्या करें, क्या ना करें, कैसे करें। पर अधि हम उसके एक्स्प्लोर करें तो उसका जो essence है वो हम पकड़ सकते हैं। उसका essence क्या है। तो यह कुछ seven key points अभी आपके सामने रख रहे हैं। अगर reference देखें तो यह YouTube पे एक वीडियो है Mr. दीपक बजाज का। इनके YouTube को इनके वीडियो को देखते हुए कुछ प्रेड़ना मिली कि यह बातों को अगर यहां जोड़ा जाए तो हम जिस समाद के काम में लगे हैं। जिस तरह से हम मुलिश चगले काम कर रहे हैं। उसको और बहतर बना जा सकता है। तो यह reference है। यह मेरी तरफ से ऐसा कोई claim नहीं है कि पकबजाज जी सही समझ सही भाव पूर्ण है या ऐसा कुछ है। तो एक reference group में यहां पर लिया गया है। और इनकी बाते उपियोगी लगी हैं। यहां पर तो absolute ownership of tasks हैं। कोई भी काम हम लेते हैं। जैसे हम सभी बहुत सारे roles and responsibilities लिए गए हैं। हमारी बहुत सारे regular activities हैं और बहुत सारे projects हैं जिसमें हम काम कर रहे हैं। regular activities की रुप में देखें तो weekly workshops हो रहे हैं, weekly meetings हो रहे हैं, morning sessions चल रहे हैं। धेर सारे काम हो रहे हैं। तो बहुत सारे चीज़ों को हम लोग एक साथ कर रहे हैं, मिल कर रहे हैं। तो अगर इन बातों को हम ध्यान रखेंगे तो हमाएं जो कारे करने में कुछ शलता है निपूलता है ज्यादा बेहतर हो सकती है। इस वाई विस्तार से बात करेंगे। और इसको हम लोग उपरा सहज रिप सस्पिकार है के लिए इसको आपने आपने देख सकते हैं। वैसे ही टेकिंग मोर इनिशेटिव आगे बढ़कर पहल करना है। एक होता है कि कोई बात कोई काम आपको कहा गया और जितना कहा गया उतना आप कर दे रहे हैं। दूसरी बात होती है कि हम आगे बढ क्या होता है कि हम कोई कारे करने जाते हैं उसमें जो भी मात्रा में हम सफल होते हैं उससे हो सकता हम अपने मुल्यांकर में चूप करें और अपने बारे हम बहुत सारी बाते करने लगते हैं। या जो प्रोग्राम लेके चल रहे हम बहुत सारी बाते करने लगते हैं। तो अगले वेक्ते भी हमारी बातों से आश्राफ नहीं हो पाता, तो अगर इस पे हमारा ध्यान रहे कि हमें ज्यादा भागिदारी करनी है और कम अभी गर्थी करनी है, तो क्योगी होगा. चौथी बात है law of extra, अत्रिक का नियम, कि कुछ हम अपने आप से जोड़ करें कि उसको कुछ काम करते हैं, तो वो भी contribute करेगा, पूरे team के development, society के development में, हमारे SWAM के development में. Then finishing what you start, आप जो भी शुरू करते हैं, उसे पूरा करना, कई बार ऐसा होता है कि हम कोई काम शुरू करते हैं, उसे बीच में हम छोड़ देते हैं, हमने अपने लाइफे बहुत सारे काम शुरू किये होंगे, बहुत सारे अभ्याव शुरू किये होंगे, बठो सकता है हम उस करने पड़ते हैं, जैसे अपने कॉलेज में उनिवर्स्टी के सहयोग से आपने वैल एजुकेशन काम शुरू किया, बठो सकतर डिरेक्टर बदल गये और अगले जो डिरेक्टर आये, उनके तरफ से उसाह नहीं दिख रहा है, तो कारिक्यम धीमे पड़ जाते हैं, लोग स्वय में अस्पस्ता बनी हुए है, तो बाहर की घटना उसाह बहुत प्रभावित नहीं होते हैं, बल्कियम को दीखता है कि ये भी एक औसर है मेरे लिए, मैं अपनी तरफ से ये कहूंगा कि हर परिसित ये एक औसर है, अगर आपको कॉलेज में फैल कर काम करने की परिसिती आपके लिए को उसर है, और आफ़ी जो बात है, फीडबैक सिस्टम, इसके लोग डिसकर्शन करें है, इतनी बात को लेकर किनी का प्रशन हो, तो हैंबेज कर सकते हैं, जी बहाई ये सेकंड पॉइंट जो है, आगे बढ़कर पहल करना, इसमें हम थोड़ा पीछ मुझे इंटर्पेरिनर के तरफ देखना है, या मुझे बनना सोच रहा हूं, तो हमेशा आदमी वहीं पीछे रह जाता है, ऐसा मुझे लग रहा है, आप देखे रहा है, जैसे मान दीजे हम स्वैम के विकास की बात करें, इसमें के विकास की बात करें, तो कोई सकते हैं, कि अपने भाहतर स्वैधिंवर्ग होने के लिए और क्या किया जा सकता है, जी बिल्कुल, उसको अभ्यास कर सकते हैं, तीम میں और कैसे हार्मनी बने, ек待 कुछ कुंछ के रिपुंता हो, आई कर सकते हैं, तasten कर सکते हैं, नउब इसलिव तरीकर में मतलब लीडर होगे वो काम होगा नहीं जी भाया इंफाट एक इंपॉर्टेंट बात है जो यह विक्ति भी कह रहे हैं कि एक होता अंटरपर्णरशिप और एक होता अंटरप्लाई तो भले ही आप लीड़ नहीं है पर तु आप टीम में ऐसे काम करें जैसे कि जिम्मेदार ही आपके उपर अंटरप्लाई के साथ अगले उकूपर निरभर नहीं है भागेदारी निश्चित रुप से करी सकते हैं न कर सकते हैं नमस्ते नमस्ते समीको नमस्ते बात पर जैसे आगे बढ़कर पहल करने की बात है तो जब करता हूँ लगता है कि जो आगे बढ़कर पहल कर रहा हूँ, तो ये क्या ये वणा जो हमारा बिचारा आता है, तो ये इस विचार माना है मतलब सही नहीं है और करूं क्या इसके लिए तो होता है कि उसमें रूची कम हो जाती है इसका मतलब है हम भाहर जो घटना हो रहे हैं उसे प्रभावित होकर कारकम बना रहे हैं तो आध की बिन जैसे अनुकुलता बनीवे स्टम में यह सभी सपोर्ड कर रहे है तो हमारा उतसा बना हुई है कल कमा लेगे के किसी कांड द्रशिप बडल जाले तो उतसा क्रम हो जाता है हमारा जी अच्ट समाज में आजैंगी तो ये वे काम की पूर्ण जिम्मेदारी जिरना, तो जिम्मेदारी स्विकारना एक बात है, देखे दो शब्द हैं, भागिदारी और जिम्मेदारी, जैसे हमें कोई समान उठाना है, कई लोगों ने मिलके हाथ लगाया, सबकी भागिदारी हो समान को उठाने में, बट जो वे क्वेक्ति ये त्वक्ति ये त्याक कर लेता है कि समान को गिरने नहीं देना है, उसकी जिम्मेदारी हαι。 Jurassic की बाद ऐखे के लागता है, इस लिए कारकम ना ह उसमें भागिदारी की, बट जो ये ही सविकार लेता है, इस कारकम को रुखने नहीं देना है, इस तो चलाय चलने के लिए तीन चीज़ जरूरी है अगर face to face meeting की बात करें पहले, कि एक अस्थान नियत हो, निश्चित हो, एक समय निश्चित हो और एक व्यक्ति निश्चित हो जो वहाँ पर पहुंच जाएगा, यह जो व्यक्ति है जो उस निश्चित अस्थान पर निश्चित समय पह तो भागीदारी से आगे बढ़कर जिम्मेदारी तक जाना है, भागीदारी तो हम कर लेते हैं अगर अनुकुलता होती है, बट अनुकुलता हो या प्रतिकुलता हो, गर मैंने जिम्मेदारी स्विकार ली, तो उस कारेकम को मैं बनाया रखता हूं, तो जारी रखता हूं, तो भागीदारी से जिम्मेदारी क्यों बढ़ना है और यदि हम जिम्मेदार होते हैं तो फिर तीन चीज़े हम नहीं करेंगे कोई reminders के हम कोई जरूरत नहीं है जैसे अभी भी देखें हम team में काम कर रहे होते हैं तो हमें कई बार reminders देने पड़ते हैं या reminders लेने पड़ते हैं ठीक है यह और बात हो सकती है कि हम इतने सारे काम में ब्यस्त हो जाते हैं कि हमें reminders की जरूरत पड़ते हैं पर हम देखें कैसे ऐसा हो कि हमें reminders की जरूरत ना पड़े क की चिहने हम के हम काम करते हुए हमसे कोई चूट रहा है, नहीं हो पारा उसके आमें को एक्सक्रेस दहुत में जरुत नहें pity कि यह चीज़ नहीं, भी नहीं, डेटा नहीं, डेटा एन्ट सो फोर्थ. और यह हमार एक अभ्यास में आ सकता है, आपके परिवार में भी इह बांगी अ भागिदारी हो रही है, परिवार में कोई काम होना है, आपने निश्चित करते आपने जब्मदार स्कार लिए, तो त माइनर की जोध पड़ेगी, ना कोई बहाना बनाएंगे, ना कोई शिकाइट करेंगे किसी जोषी. मलगकि, परिवार की वयवस्था के लिए हम committed feel करते हैं. कि गर वीवस्था के लिए हम committed feel करते हैं, इप क्योंकि जुर्थ हमको नहीं पड़े जी. समाज के विकास के हम कमिटेट कुल करते हैं और उद्यमिता में यह चीज़े शामिल है हम कोई भी निशेटिव लेते हैं ऐसा नहीं कि हमारे करने से कोई काम सफल हो जाएगा क्योंकि сफलता तो बहुत सरी बातों पर निर्भर्क करेंगी dewस मेरा प्रयास आप तरफ है परन्तों बहुत सरी जो लोग की भागिदारी है ओंas exem fast अंगsheet सफल होना है जैना तो अभी हम जब शुरू करते हैं तो भागिदारीसे शुरू करते हैं आई को कोई एक टास्क दे दिया गया और आप इ मिया गया टास्क हो कर दें, बुर तो धीर दिरा Speak उसल्च पुरी टास्क की जिम्मधारी लए लो हमेंसे तो यह हमारा attitude एक approach बन सकता है, college में आज दिन अनुकुलता है, director बात सुन रहे हैं, manager बात सुन रहा है, तो एक तरह किस्तिती है, नहीं सुन रहे हैं, तो भी मुझे किस तरह से पुरे कार्यों को गतिमान रखना है, वो मेरी जिम्मेदारी है, तो आप आएंगे धरी-धरी र प्रेक्ति के पास ना आए, फिर आप खुद लौट कराएं और कहें कि इसमें यह चीज अगर जोर दिया तो यह काम ज्यादा ठीक से होगा, ऐसा आने कि यह काम नहीं हो सकता है, यह हम देखें कैसे हमें हो सकता है, यह बूर्ण हमें कैसे आ सकता है, इतनी बात को लेकर यह कि नहीं कोई प्रशन हो, तो हैं रेज कर सकते हैं, यह बात ठीक कह रहे है, जिम्मेदारी स्विकारने वाली बात ठीक है, भीया यह तो बेकुछ समझ में आ रहा है, वो सही बात कह रहे हैं, लेकिन समय समय पर मुल्यांकन भी जरूरी है, ऐसा ठीक है भीया, सतत मुल्यांक करेंगे फisz्मेदारी स्विकार भी रहे ना अजय हुआ अपनी योगाण करके जिम्मेदारी शुखार रहे queens लिए आपना स्विकार का मुल्द्यान कन होगा ही और जो हम ने जिम्मेदारी ली है उसका ज़ो सब्सक्राइद आ नहीं होंगे या अत्युत्साहित नहीं होंगे है ना हमको देखता है कि फल पढ़ना में तो बहुत आची हो कि योग से योग है परन्तों जो मेरी भागिदारी है जो मेरे नदर जिम्मेदारी का भाव है वो तो निश्चित है तो यह पहली बात दी यह काम की पूर्ण जिम् कि जैसे मैंने देखा कि विडियो एटिंग का काम दिया गया तो लोगोंने खुद से आगे बढ़कर नएने स्किल सीखे ऐसे कई साथी जिन्होंने कभी विडियो एटिंग नहीं की थी सौफ़वेर पर काम नहीं किया था यह विजुल कम्यूनिकेशन वाले सौफ़वेर पर काम नहीं कहता है उन्हें बहुत सारे सौफ़वेर सीखें बहुत अच्छी बात है कि स्विच्छा से हम आगे बढ़कर इनिशेटी ले रहे हैं जुम्मेदारी स्विकार रहे हैं यह काम मैं करके देखना चाहता हूँ अपने आप से पहल करना और धीरे दरी योग्यता विक्सित करना ऐसा नहीं कि हम कोई कारे करने से पहले पूर्ण विक्सित हो जाते हैं पूर्ण योग्य हो जाते हैं ऐसा कभी नहीं हो पाता है जाना कारे को करते ही हम अपने आपको जास्ते भी रहते हैं जीकर देखते भी रहते हैं और जेर हमारी योगता बढ़ती जाती है ऐसा हमने अपने आप भी होगा हागा। इन फरक्ट आप देखें तो पुरा जो वैले दिकेशन का काम शुरू हुआ इसी प्रकार शुरू हुआ जाना कि करना तो है जहां जैसे शुरुआत हो जाए एक और इस प्रेट को शुरू हो जाए तो उसी रूप में काम शुरू हो गया और आतिन देखिए तो आप सब जिस स्कूल में है वहां पहल कर रहा है जैना कोई गाव महले में पहल कर रहा है कि ने और फिर उस क्रम में धीरे देरे अपनी योगिता विसीद करना अगर हम इंतिजार करेंगे कि पूरी तरह से जब समझदार जिम्मेदार हो जाएंगे तो भागीदारी करेंगे तो अपने आप में देख पाना कि क्या मेरे अंदर ऐसी निष्ठा तत्परता बन पा रही है इसका मुल्यांकन क्या हम कर पा रहे हैं तो दूसरी बात है कि स्वयम से पहल करना है और अभी देखे हम सब को दिखाई थे कि अल्टिमेटली अगर हम जिम्मेदारी के बात करें साथ देखेंगे कि जितना भी आप कर पाते हैं उसमें आपका विकास अपने हो कि आपका लख्ष विधी कारकम तो निष्ठी हो जाता है कि रह है कि अगा है यह यह दूसरी बात्ति है सकते हैं कि जहां बैट गए हम लोग बहुत सारी बाते करने लगते हैं करने रहे बार में पुरानके सिस्टम के अलोचना डेंट कर रहे हैं लीडर्स की आलोचिना करते हैं और उसमें इतना सरा समय लगाते कि नहीं बड़ेद्य हम को दिखाई दे कि मुझे अपनी भागीदारी अपनी जिम्यदारी पर ध्यान देना है तो हम उसमें अपना समय लगाएंगे और भले हम कम प्रॉमिस करें और उसे ज्यादा हम डेलीव पर जारा करना है तो आप आएंगे आउटपूट 100% से उपर आएगा जोबी जितना हमने एस्टीमेट के उसे ज्यादा काम हो जाएगा कि नहीं कई बार ऐसा होते हैं व्लाष 와서 करिंएर हम चाल लोग और बठाने सांथ में अरे कुछ हो नहीं है कॉलरि तो बसशक्ता है यहां इसे कुन यह सी अपने तो साहित हमने चार्णों को और हम तक साहित कर गया अपने साथ में तो यह भी एक निगतिव फैक्टर बन जाता है हमारे कारेकर में एक नुकसान पहुंचाने वाली बात ही आप में देखें कि हम आपने आप में फिल करें क्या हम कंट्रिबूट कर सकते हैं दूसरे से जब कम जैसे जितना हमारे कारकम से एक अपक्षा है उससे हम कुछ अधिक करने का प्यास करते हैं तो जैसे हम जिस भी कारकम में लगे हैं कोई प्रोजेक्ट में ही लगे हैं कोई अक्टिवटी में ही लगे हैं उनके responses को भी नोट कर ले जाए तो एक morning session के एक अच्छा एक Q बन गया है frequently asked questions की एक list बन गई है तो उसके responses नोट होने लगे हैं उस एक्रा में देखे तो जहां जहां आपने को लगता है कोई कमी है कोई कसर है हम उसके लिए कुछ नए तरीके निकाल सकते हैं तो हम उसको सोच लेते हैं उसको करना शुरू कर देते हैं तो इस दोनों बाते हैं एक तो हम जो दूसरे को promise कर रहा है कि हम इतना करके deliver कर देंगे हम भले कम कर देंगे उससे ज़्यादा करके देते हैं दूसरा हम खुछ से सोचते हैं कि हम इससे और क्या ज़्यादा आउटकुट दे सकते हैं, और क्या बेहतर कर सकते हैं, अगर हम सिल्दोलपन की बात करें, तो अभी हम लोग अभ्यास एक अभ्यास दो कर रहे हैं, तो हम देखें कि एक एक स्केप में और क्या बेहतर धंक से हम देख सकते हैं और कैसे हम अपने भाव में परिमाजन कर सकते हैं कैसे विचारों में परिमाजन कर सकते हैं कैसे अपने आच्रें में परिमाजन कर सकते हैं और दूसरी बाद जरूरी है कि नियमित अभ्यास करें हम जैसे वह बात कही आती करत करत अभ्यास के जर्मति हो सुजा मों अभ्यास करते रहना ताकि हम हाव को ठिक से देख पाए हम व्योस्ता को ठीक से देख पाए संबन्ध को ठीक से देख पाए ऐसा ने कि जब तक session चल रहा है हमारा अभ्यास बनावा सेशन ओबर हो गया हमारा भी क्या चला जाँ ँस भाषर में सेशन चल रहा है तो समिन जे पाई स्टी युधय आरेयोब ही किसी पुस्तर को ठाशलेट करना बहुत ही सरब हो गया है पहले बहुत मुश्किल था ग्ision ट्रांसलेट और ऐसे बहुत सारे चीज़ आगी है कोई रिपोर्ट बढाने में देखें तो चैट जी पिटी इस तरह के बहुत सारे स्किल्स आ गए हैं एडवांस एक्सल के कोर्से आ गए हैं तो आपके देख पाएंगे कि वही चीज़े जो आज तक हम कंपनी में परफॉर करें तो आप देख सकते हैं कि समात की गति कितनी बढ़ सकती है अभी देखें तो पूरा कार्क्रम जो मुल्ड शिक्षा का है एक वॉलंटरी बेसिस पर आगे बढ़ रहा है तो इसी कोई रेमुनेरेशन नहीं मिल रहा है सब भी अपना समय लगा रहे हैं कि यह लोगों न हमारे अंदर एक आटिक्यूट भी आ जता है ऐसा नहीं कि हम एक समय तक जो कुछ सीखे पढ़े और बहुत हो गया तो तकनीकी नहीं नहीं आ रही है बदल रही है अगर हम उसको अपडेटेड रखते हैं सीखते रहते हैं और इसमें कोई सीखने में कोई अपने सीमा मानने कि जुरत नहीं है अधा दिखाए जलाए कि जिन्होंने कभी कंप्यूटर नहीं चलाया उनको एक बार आप प्रस्ताव पहुंचाना है तो क्या इस्किल्स हो सकते हैं अगर हर परिवार में सम्मधिस उनिशिब करनी है क्या स्क्योगी हो सकते हैं हमें घर में कोई पाधन तो प्योवी हो सकते हैं, इमें, फिर फिनिशिंग वाट इस्टार्ट, जो काम हमने शुरू किया, उसको पूरा करना, तो पूरा करने के लिए रशनात्मक तरीके, रशनात्मक समाधान ढूमना, यह कई बार हमारे एक अभ्यास हो जाता है, एक अभ्यास तो इसको प्रोक्रे बहुत हो जाता है, तो यह भी एक अभ्यास हमारा बन जाता है, कोई काम शुरू करना, उसको बीच में ड्रॉप कर देना, इन पैक्ट, जो अगली बात है, बीच में नहीं रुपना शुरू से अन तक यह जना बनाना, जैसे आप आएंगे कई बार, मानले जीए हमें एक व करना है, तो हम उसका पुरा सेशन प्लाइन बना लेते हैं, अगर फेस की फेस वर्क्षप की बात करें, ठीक है, लोगों का ठहरने की व्योस्ता कैसे होगी, यह कैसे होगी हमने बना लिया, बट जब पुरा वर्क्षप इंफ्लूड हो जाएगा, तो काम को जो समेटना है, वो जो गद्य चादर बिछाए गए, गद्यों को समेटना है, चादर को धुलना है, वो कमरा जहां पर पुरा वर्क्षप चला खाने पीने की जगह थी, वहाँ जो सफाई करनी है, वो कौन करेगा, उसके में योजना ही नहीं बनाई, तो वर्क्षप तो हो गया, हम सब लो जो टेगोटरल क्वालिटी मनेजमेंट की स्किल्स प्यार हुए, तो उसमें एक इंपोर्टेंट पार्ट ये भी होता है, कि हाव टू फिनिश अर्टास्क, किसी काम को पूरा कैसे करना है, तो सता 80% एनर्जी आपका लगता है काम को करने में, बढ़ 20% एनर्जी लगाना जरू ये काम को ठीक से पूरा करने में, बढ़को इवेंट हो गया, उसकी रिपोर्ट बननी है, उसका कम्यूनिकेशन होना है, जो चीजे फैल गए उसको समेटना है, अगर वर्क्शॉप हो गया, सबको सर्टिटिट बटना है, उसका पुरा डेटाबेस प्यार होना है, ड अपर रिकॉर्ड में रखना है, जो औरिजिनल फाइल है, उसमें जाकर ये नई फाइल जूर नहीं है, कई बार हम इसके इग्नोर ही कर जाते हैं, तो ठीक समय फिनिश नहीं किया काम को, हम कीचन में खाना बनाने गया है, हमारी योजना क्या थी, इतने समय में को खाना बन करते हैं, तो कैसे उसको हम आखरी पड़ाओ तक ले जाएं, इसको काम को हम फूरा करके दें, कोई काम आपको दिया गया, आपको बुक को ट्रांसलेट करने के लिए दिया गया, तो हमने उसका ट्रांसलेशन वाला पार्ट तो कर दिया, बट उसमें बहुत सा एटिंग के जरत रह गया, फॉर्मेटिंग के जरत रहे गया, पॉर्मेटिंग के जरत रहे गया, पिक्चर जो हमने डाले वो सही नहीं बैठे, टो आप चुक है, कहीं खुल नहीं रहा, तो हम एड़ना अगर उसको वर्ड फाइल देरें, साथ पीडिएफ भी दे दे, ताक यागला ए में आपको से बैठे और मीटिंग करके फिर उसके निसकर्ष निकाले क्या कमी रहे गई क्या अच्छा रहा और उसको कैसे बहतर ढग से कर सकते हैं तो जो भी इनिशियेटीव ले रहे हैं उसको पूरा करना जो रेगुलर प्रोग्राम्स हैं उनको भी कंक्लूड करना समापन करना पूरी तरह से इसको बीच में छोड़ना नहीं और मैं यह बात कह रहा हूं सिर्फ आपके लिए नहीं अपने लिए भी कह रहा हूं हम सबके एक संसकार रूप में बात आ सकती है कि किसी काम को मीड़वे छोड़ कर दूसरे जो पर नहीं छोड़ करना बल्के उसको अपनी जिम्मेदारिस की कार्थ में पूरा करना इतनी बात पुरेगा कोई निगा कोई प्रशन हो तो यह बहुत सारी संकेत में दे रहा हूं आप इसे डूज और डोन्स के रूप में ना लेते हुए खुद में जासे तो ज्यादा उप्योगी नहीगा मैं इसे थोड़ा मानता हूँ कि जड़ा सा ज्यादा थोड़ा सा एक्स्ट्रा तो इसमें मेरा अनुभो मैं जड़ शेयर करना चाहरा हूँ कि हम लोग एकाद बार किसी दुकान दार से मुंग फली लेते है और देता है और जब वो उपर से दो चार मुंग फली और एक्स् से बोलते है कि धनिया लेते समय उसको बोलते है कि धर जड़ा सा दाल दो और वो थोड़ा से एक दंडी हमको धनिया और ज्यादा देता है तो हमको बड़ी खुशी आनंद होता है इसी तरह से हम लोग हमारे काम में भी यदि हम लोग सोचते है कि मैं तो मेरे कर जा सकते हैं जो निरंतर हमने थोड़ा सा एक्ष्ट्रा वाला इधी नियम हमने थोड़ा सा फ़लो करना शुरू कर दिया तो इसके लिए मैं तो एक मेरी टास्की लिस्ट बना लेता हूँ पूल आप लिस्ट कि जहां से मुझे पता चले कि कौन से मैं छोड़ छोड़ एक्स्ट्रा काम मैं कर पाओ जरूरी नहीं कि उससे मैं हर्दी ही कर पाओ लेकिन उससे मुझे बड़ा एक आंत्रिक समाधान और आनन्द मिलता है कि हम लोग इतर लोगों से हटके थोड़ा सा कि विए दिपार्मेंट के लिए या हमारे कली के लिए या हमारे फैमिली मेंबर के लिए कुछ तो भी मैं कर रहा हूं। और यहीं से मैं आ इस्ट्रा समाधान या आनंद जो मिलता है, जो मैंने दुसरे के लिए दिया या किया वह बड़ी खुशी वाला काम होता है जरू कि बढ़िया पिया और के निया कोई प्रशन हो और नमस्ते सर आपने जैसे बुला है कि किसी भी काम को मतलब पूरे उत्साह से करें हो बीच में छोड़े नहीं काम को जो भी योजना बनाई है उसके अंते तक जाएं जैसे हमें कोई काम दिया चार लोगों को दिया कि चार ल कह रहा है कि मैं यह काम नहीं कर पा रहा हूं और हमने अपना काम भी कर दिया और उसका उत्साह से ही किया उसका भी कर दिया अब जो दूसरा और तीसरा है वो सोस्ता हम क्यूं करें वो भी उससी आदितन मतलब जो बीच में छोड़ने वाली आदत से मजबूर हैं जो लोग उन्होंने भी छोड़ दिया अब अखेले हमारे उपर सब के काम का बोज आ गया और मालिजे हम फिर भी लगे-लगे उसको अपना और उन तीनों का भी कर दें तो यह कहा जाता है कि यह काम तो जादा था ही नहीं यह तो एक वेक्ति भी कर सकता था तो अगली बार कह रहे हैं कि तुम ही पूरा करो हमने पूरी उर्जा लगाई सर के हम अपना भी करते रहे उन तीन का भी करते रहे कि काम हमें आदत नहीं है बीच में छोड़ने की तो हम पूरा करें लक्ष तक पहुँचें इसा हुआ मेरे साथ हुआ था एडमीशन के टाइम चार लोगों को दिया गया था काम कि चार लोग मिलके करेंगे ज़्यादा बच्चे हैं यह वो मगर फिर धीरे धीरे वो मेरे उपर आगे फिर उन्होंने यह बोला यह तो बहुत सरल काम था और यह तो एक व्यक्ति कर सकता तो तो अगले साल से लेके आप ही पूरा करोगे तो ज़्यादा उत्सा दिखाने के बाद कई बार वर्कलोड इतना दे दिया जाता है कि आत्मी परेशान हो जाता है इसके लिए क्या करें सर वही तो जब हम कारे की बात करते हैं ना तो कारे चैनल करें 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 अभी कॉलिज यह सकता है कि जो कान पिया जा रहा हैं उसके मूल में समझ नहीं है तो एसी सिति में तो फिर हमारे वरकलूट बढ़ सकता है पर अधियदी हम समझ को केंडर में ले आए तो हर कि अधिया बहाव उत्पन होता है मैं दूसरे के तो कि हमारे लिए समझने का समय कम हो जाएगा तो आप के समय कम हो जाएगा प्रमादर चाहर का काम करेंगे और अपनी आपकातर को बहुत करेंगे ना फिर आप हसावत है केंदर में लखना ही है उन्राइब दिटेम के साथ पर एक वर्क्षाप करें कमसे कम कुछ सेशन तो करें ताकि विज़ा हम काम करने जा रहे हैं कि इसको हटा के चलेंगे ऐसी इसको हटा है एक तो हम फ़ग जाएंगे जी धन्यवाद सर्ट हान जी भीया, मेरा question ता आपने खोड़ा, मतलब काफी हद तक answer रही दिया दिविके question में, क्यूंकि मैं भी जो आप proposals रखते हैं, उनको implement करने के इतना तो देख ही रही हूं कि हम लोग students के साथ काफी जादा projects में involved रहे हैं, वहां पर students की भागीदारी उस तरहां से तो उनका क्यूंकि बहुत पहला हुआ वो रहता है कि उन्होंने semester exam भी देने हैं, और भी उन्होंने चीज़ें करनी हैं, उसकी विज़े से वो project उनकी priority में नहीं होता, तो मैं यही roadmap ही चाहरी थी, कि हम शुरुआत कैसे करें और इसको involved कैसे करें अपनी process, अपनी प्रॉस् सब्सक्राइब करेंगे, लोग साथ workshop करेंगे, मेरा तो यह सुझाव है कि हर college में, हर 6 महीने में, तीन दिनों का अगर, एक डिपी अगर हो जाता है, बहुत ही अच्छा है, तो आप आएंगे कि जो छोड़ी होटी चीज़े pile-up होती रहती है, उनका फिर निवारन होने सब्सक्राइब करें, और फ्रॉस्टीम को एक्स्टेंड भी करें, जो नए लोग उनको भी जोड़ लें, तो उनके साथ जब जूड़के काम करना होगा, उसमें सुख मिलेगा, अगर लोग के दृष्टी में ही, अभी समझ का भाव है, तो लिकत्वाएगी, एक बात और ह भाव में लजचिलापन होना, इसका मतलब यह हुआ, यह बाहरी घटनाओं से हम प्रभावित में हो, हम किसी प्रयास सफल हो गया, आवेशित हो गया, अति उत्साहित हो गया, हमने तो मैदान माव ली, यह सब तो छोटे-मोटे मेरे बाहराब के काम है, और अगर असफल हो प्रयास को मैं फिर से कह दू कि मानुलक सिकार तुमझे प्रयास है, उसको जारी रखना, इसे कई बार मैं कहता हूँ कि हर परसिती एक आउसर है, आज गिविन सिस्टम में उकुलता है तो एक तरह का आउसर है, पर तो दूसरे तरह का उसर है, पर एजांपल, पैंडेमिक पैंडेमिक में हम लोग घर से बाहर ने निकल पा रहे थे, पेस के पेस इंट्रेक्शन बंद हो गये थे, वो भी एक उसर बना, ऑनलाइन प्लाटफॉम पे काम शुरू हो गया, बहुत अच्छा काम शुरू हो गया, लोगडाउन के दुरा नगर आप देखें, तो ये ऑन अच्छे से काम कर सकते हैं, एक लोगडाउन का दरा नेक स्केटमेंट भी चलता था, कि वेन यू कैनाट गो आउससाइड गो इंसाइड, तो कई प्रणाट चुनौतिया हो सकती है, तो सिस्टम में प्रोविजन बन गया, तो अच्छी बात है, प्रोविजन नहीं बना, को गाउं में चौपाल पर बैठके वर्क्शॉप हुए, जेल के कैदियों के साथ अगर अनुकुलता बन गई, एम सहमात हो गया, तो उनके साथ काम शुरू हो गया, तो जहां भी ओफसर मिरा उससा सदुक्तियों किया गया, उससे लोगों को बात पहुंसती जाती ही, कुछ अच्छी बात हो रहे हैं, और निष्ठा के साथ लोग लगे हैं, इनका अपने में कोई इसमें हित की कामना नहीं है, प्रिय का दृष्टी नहीं हसा हुआ है, कोई लाव के लिए काम नहीं कर रहे हैं, ये समाज में भागदारी कर रहे हैं, समाज गती के लिए काम कर रहे ह तो बाहर ही घटना है तो उस में उत्राइच रहा रहेंगा, मैं आज भी कहाँ, आज की दिन अनुकुलता है, अच्छी बात है, कलको प्रतिकलता हो सकती है। नब उस प्रतिकलता में भी आपके एक नई तरह का नुकुलता दिखाई देए अपने उपर काम करने की हो सकता है जिन कार्णों से पतिकुलता बनी उनकार्णों को और विचार करने की कि पर हमारे इस पूरे प्रयात में क्या श्रिंध्या और ट्रेटित तो जो सकता है समाज लिए आज की दिन कि भी लगाया जा इसका में स्वास के चैतर में, समाजिक न्याय के चैतर में, बहुत सारा काम हो सकता है, और गलतियु को करने से डरने की जुर। अगर को प्रयास नहीं करें गलती कर रहें इतना निश्टी निश्टी करें तो जो भी करें उसका मुल्याकन करेंगे अगर यह गलती है तो सही क्या है इसको देखेंगी इसको अपनी जलती चीज़ को ठीक से अपने आप में देख पाएं तो फिर आप बातवन्ट से अनुकूलता या प्रतिकूलता से बहुत प्रभावित नहीं होते हैं आपके गती निश्यक बनी रहती है कि आपके बाद जो 24 गंटे का समय उसका तो सब्सक्राइब करी सकते हैं जहां भी हो हम सब म मैं बैठें तो कार्कम शुरू कर सकते में बैठें तो शुरु कर सकते हैं गवन मैठें तो शुरू कर सकते हैं हमको लगत न दिखाई दें यही लक्ष है इसके अन्यता कुछ भी कर रहे हैं सा को इसा आता नहीं है कारकम देद्रे k fertile आ फंबने याuciones इंगोगे पिर एक feedback system, तो जो चीजे work कर रही है, उसको ज़्यादा करना, और जो work नहीं कर उसे कम करना, हम मुल्यांकन करते रहेंगे, कि हमने जो initiatives लिए, जो काम कर रहा है, उसके ज़्यादा ध्यान देंगे, जो नहीं काम कर रहा है, ठीक है, उसके कम ध्यान देंगे, उसको बढ़िन मुल्यांकन करेंगे, उसके बेहतर हम systems निकालेंगे, बेहतर initiatives निकालेंगे, और एक feedback भी लेते रहना, अपने आपने, साखियों से, अपना मुल्यांकन करना, हम team के रूप में काम कर रहें, तो बैठके हम साथ में ज़रूर अपने मुल्यांकन को शेयर करें, और लोगों से इसका पता नहीं चलता है, जैसे अगर आप electronics में पढ़ाते हैं, mechanical में पढ़ाते हैं, control system में पढ़ाते हैं, तो feedback control system कहते हैं, कि जो input जा रहा हूँ, जो output जा रहा हूँ, अगर output का feedback input को नहीं मिले, तो input को सुधार कैसे होगा, तो हमें feedback लेते रहने की जूरत है, यह 7 मैंने आप से रखे, और इनको अगर हम ठीक से internalize करें, जांचे परखें, तो हम पाएंगे कि हमारे भाव विचार में परिमाजन शुरू हो जाता है, हमारे स्वास में बरहुतरी दिखाई देने लगती है, परिवार में आपस में harmony हो सकती है, अगर हमारे जिम्मेदारी का भाव हो, हमारे अंदर initiative लेने की तत्विया हो, तो थोड़ा सा सतरक्ता है कि मैं कुछ बाते कह दूँ यहाँ पर, ताकि इसका हम सद उपयोग करता है, तो यह जो लिखित गुण है, ब्रहामक हो सकते हैं, यदि सही समझ और सही भाव को सद उपयोग ना किया जाए, जैसे तो मैं केंदर में सही समझ और सही भाव को रखे कह रहा हूँ, पर इसकी स्किल्स हो सकते हैं, जो इसका दूर्पयोग भी हो जाए, तो इसे कुछ सुझाव हैं, इसका सदूर्पयोग भी कर सकते हैं, पर अन्तु यदि हमको दिखता है कि मेरा लक्ष स्वयम में तो पहुंचना है, समाज में अखंड समाज तक पहुंचना है, विवस्था में सार्भाव विवस्था तक पहुंचना है, इसका सदूर्पयोग कर सकते हैं, और ये बात हमको ध्यान में बना रहे है, क्यामारी मूल चाहना तो सुख सम्रिदी की निरन तरता है, कोई excitement या accumulation नही तो happiness और excitement डोल चीज़े हैं, prosperity और accumulation डोल चीज़े हैं, ये हमको अगर दिखाई दे और basic aspiration तो हमारा सुख सम्रिदी का निरन तरता है, तभी हम इसका ठीक्टी सदूर्पयोग कर सकते हैं, हम बहतर और तरीके निकाल सकते हैं, जो साथ बिंदू मेंने कहें आप से, और उसे बहतर बिंदू भी हम ढूनके निकाल सकते हैं, अपने आप में, अपने exploration से, दूसरे शब्दों में कहें तो लिखित गुर्ण जो है, वो बाहर से कोई खुशी प्राप्त करने के नहीं है, बलकि अंदर सुख सुनिशित करने के लिए है, और फिर बाहर उसको फैलाने के ल है, इसलिए में बात बहें जा रही है, कि कुछ word of caution है, ताकि इनका हम फिर सी सदुखियोग कर पाएं, तो कई बाते do's and don'ts की रूप में हैं और उसका दुखियोग भी हो सकता है, अगर हम लक्ष को ध्यान में रखेंगे, इसलिए मैंने सबसे शुरू में माना लक्ष की ब और अगरे देखें, या और बड़ी संक्षा भी हो सकती है, 600 लोग हो सकती है, इसलिए बड़ी टीम काम कर रहे हैं, और यह तो वो हैं जो जिनसे इंट्रेक्शन हो पारा, नहीं को लोकल लेबल बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं, बुलिश इच्छा के लिए, वैली स्थापित करने के लिए, और उसके क्रम में फिर बाती आयाम पर भी हम काम कर सकते हैं, तो आउटकम यह है कि परिवार असलिए कब दिशे परिवार तर विवस्था हो सकती है, समाज अखंड हो सकता है, मानुवी परंपरा समिशिक हो सकती है, तो हम दस लोगी टीम बना सकत हैं, यह मुल्यांट्फल की बात है, हम बहुत सारे काम तो कर रहें, बढ theo किसी को अपने साथ जोड नहीं पा रहें, तो कहीं न कहीं हमारे भाव में चूप रहें, विओहार में हम अपने को प्रामेर कारिकन की दिश स्माज का दिक्स मानुलक की पूर्ति होना है, साधन बढ़ाना, हप्यार बढ़ाना, दूसरे को बपर शातन करना नहीं परंदु मानुलक की पूर्ति करना है यह हर परिवार में, हर वेप्टी में थिश से काम हो सके हैं जो entrepreneurship है उद्यमिता है basically मानलग की पूर्ती के लिए ही निष्ठा पुर्वक की आगया प्रयास है तो हम नएने initiative ले पाए और निष्ठा जरूरी यहां पर करने हैं उसे पूरा करना है पहुनात्मक लचिलापन मतलब उताच रहां से प्रभावित नहीं होना बाहर के फल पर नाम से और एक फीडबैक लेते रहना इस साथ बाते मैंने आपसे कहीं एक सुझाओ के रूप में मठीयम सब के लिए आत्म विश्लेशन के लिए स्वाम में क्लिए प्रस्ताव के लिए नियां सोटोष में अब आपके प्रशनों को ले सकता हूं नम्स्तव हैं मैं पूचना चारा था अभी आप चरचा कर atheist कि हम अपनी चर्चा को कहीं घलितो दोस्तों सात्म है बात करते वे शुरुआत कर सकते हैं तो तो हम शुरू कहां से करें मतलब थोड़ा सा समय अपनों मिला मालों कि 10-20 मिट का समय मिला हमको तो क्या चर्चा करना है चाहिए अगर हम समझ समध समध को प्लेस करें यह बात तीन मिनिट में हो सकती है तीन सौ मिनिट भी लगा जा सकते हैं तो व्यक्तिक आपको सुविदा की जोरत है कि नहीं तो है बड़ सुविदा से जादा महत्पूर संबंध है कि नहीं परिवार में क् प्लेस करें तो इतना भी समय हो उसका पूरी बात को फैला सकते हैं जी जी बड़िया भीया आपने जो अभी उद्दे मिटा के बारे में जो विशेय रखे तो इसमें मैं यह सोचता हो कि हमारे भारतिये संस्कृति में भी इस उद्द्यमिता को काफी पहले से हमारे समाज में इसको दिखाई पड़ता है कहीं सारे लोगों ने ऐसे कहीं सारे इनिशेटिव ले लिए कि जहां पर उन्होंने समाज के लिए कुछ योगदान देने के लिए अपना एक रास्ता तय कर लिया और उसके जरिये उन्होंन भी हमारे समाज मीं ऊधारन के तोर पहमारे सामने रखे है तो मुझे लगता है कि उद्द्यमिता यह तो हमारे भारतिये संस्कृति अभिन अन्हों हो सकता है कि लेकिन उसको अभी इस modern जमाने में जो MBA वाले जो courses है और कहीं ऐसी foreign universities है उन्होंने इसे entrepreneurship को थोड़ा सा अलग एंगल से अभी हमारे सामने लोगों के सामने प्रस्तुत किया है ऐसा मुझे लगता है तो ऐसा नहीं को धमिता हमारे हमारे नहीं था हर समान में वह देखने का प्रयास कि ने तो है यह आ फिर से नमस्ते मेरी जी क्यासा यह हैं हम लोग जो काम कर रहें संस्थान में बचों को परहाने का या उसको जानकारी और ग्यान बढ़ाने का तो क्या ये उद्यमता का भी एक तरीका है क्यों नहीं तो हम आगे बढ़के पहल कर रहे हैं बच्चों के अंदर सही समझ सही भाव को निशित करने के लिए पहल करते हैं और उसको निश्ठा पुरुव करना है अगर पचास में काम पूरा नहीं हुआ उनको बात करेंगे उनको सुनेंगे अगर हम मेंसे हर वेक्ति निर्णलने की एक बैच में मुझे कंसिस्टेंटली फॉलॉप करके जैसे में पूरा आइडिया है इसी बात के लिए हर एक फैकल्टी वीस बच्चों के अंदर परिमार् सिर्फ को सब्सक्राइब करेंगे ताकि बच्चा आगे भी हम से कनेक्टेट रहें और इन वीस बच्चों के लाइफ को तो हम शेपप करता है सही आप जी भाईया तो यह जो मेंटरिंग का है ना तो इसकी लिए मैं अपने पहल से खुद पहल करके प्रिंस्पल को इसका प कुछ भी देखने के लिए प्याद नहीं तो देखिए मेंटरिंग के लिए हमने जिम्मेदाय तो देदी परन्तु उनमें जो विकास होना है उसलिए काम तो करना जरूरी है ना उन्होंने वर्षप कि आ कि नहीं है रेगुलर्ली डिसकुशन कर पा रहें कि नहीं अपने आ धिविया आ स्पस्तों नमस्ते